एस्पिरेंट सबसे पहले यह बताइए कि गवर्नमेंट जॉब होता क्या है?
गवर्नमेंट जॉब ना रिलेशनशिप की तरह होती है, जो जो रिलेशनशिप डिमांड करती है वो सब प्रिपरेशन भी डिमांड करती है।
जैसे
जैसे कि constant efforts, undivided attention, loyalty, zero distraction.
Good. और जैसे सिर्फ प्रपोज कर देने से रिलेशनशिप कंप्लीट नहीं होता है, वैसे ही सिर्फ फॉर्म फिल कर देने से सिलेक्शन नहीं होता है।
सर मोस्टली रिलेशनशिप में या लव स्टोरी में लव गुरुज होते हैं, वैसे एस्पिरेंट के लिए भी प्रिपरेशन गुरु तो होना चाहिए ना।
हाँ बिल्कुल होना चाहिए। और आपकी प्रिपरेशन का गुरु है सुपर कोचिंग, और आपके गवर्नमेंट जॉब के प्यार को सफलता में बदलने के लिए सुपर कोचिंग लेकर आया है सिलेक्शन मेरा प्यार सेल, जहां पर आपको सभी सुपर कोचिंग पर मिल रहा है अप टू नब्बे परसेंट ऑफ। तो अभी जाइए इस ऑफर का लाभ उठाइए। तो एस्पिरेंट सबसे पहले यह बताइए कि गवर्नमेंट जॉब होता क्या है?
गवर्नमेंट जॉब ना रिलेशनशिप की तरह होती है, जो जो रिलेशनशिप डिमांड करती है वो सब प्रिपरेशन भी डिमांड करती है।
जैसे
जैसे कि constant efforts, undivided attention, loyalty, zero distraction.
Good. और जैसे सिर्फ प्रपोज कर देने से रिलेशनशिप कंप्लीट नहीं होता है, वैसे ही सिर्फ फॉर्म।
कहते हैं कि जिंदगी जीना यूं आसान नहीं होता और बिना संघर्षों के कोई महान नहीं होता। जिंदगी जीना यूं आसान नहीं होता, बिना संघर्षों के कोई महान नहीं होता। और जब तक ना पड़े पत्थर की पत्थर पे हथौड़े की चोट, पत्थर भी भगवान नहीं होता। सभी को प्रणाम करते हैं, नमस्कार करते हैं, स्वागत करते हैं। और आपको पता है कि उत्तर प्रदेश पुलिस कांस्टेबल का पेपर सत्रह और अठारह तारीख को है, तो एक लंबा समय, एक लंबा अरसा बीता और आप सभी के साथ में बहुत लंबा समय हमने दिया है, बहुत बहुत लंबा समय दिया है। उस समय को एक बार आवाज थोड़ा सा ठीक कर दीजिए, आवाज एक बार कंफर्म करके बताइएगा क्या आवाज आप सभी के पास एकदम क्लियर आ रही है। कोशिश करेंगे कि कुछ ऐसे प्रश्न पे काम किया गया है, कुछ उस तरीके, थोड़ा और बढ़ा दीजिए, कुछ उस तरीके के प्रश्नों पे काम किया गया है कि जो मुझे जो लगता है, मेरी बहुत हाईली गट्स फीलिंग है कि यहां से आपको प्रश्न मिलेंगे। और मेरा जो मानना है कि हो सकता है अगर सब कुछ सही रहा तो हूबहू चीजें आपको देखने को मिल सकती हैं। सभी का समर्थन चाहेंगे, सभी का सहयोग चाहेंगे और सभी साथियों से चाहूंगा कि आप सभी सेशन को तेजी के साथ शेयर जरूर कर दीजिए और पूरी ईमानदारी जिम्मेदारी के साथ मैं आपके सामने आपका भाई खड़ा है। तो आप सभी साथी welcome करते हैं आप सभी का, फटाफट पूरी जोश और पूरे उत्साह के साथ सेशन को शेयर करेंगे और फिर आज के प्रश्नों की श्रृंखला स्टार्ट होगी, जबरदस्त प्रश्नों की श्रृंखला स्टार्ट होगी, ढेर सारे क्वेश्चंस आपको कराए जाएंगे। Welcome करते हैं आप सभी का, स्वागत करते हैं, बेहतरीन सी शानदार सी स्लाइड के साथ में आपका स्वागत करते हैं। तो इजाजत दीजिए और शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन, आवाज क्लियर आ रही है? एक बार आप कंफर्म कर दीजिएगा, ज्यादा तेज तो नहीं आ रही है ना? एकदम बढ़िया से बैकग्राउंड और बढ़िया से उसके साथ हम अभी सभी के सामने हाजिर हो चुके हैं। पहला सवाल आप सभी के लिए ये रहा, लिखता है यदि आज का कोशिश मेरी यह है कि भरपूर तरीके से पूरी ईमानदारी और जिम्मेदारी के साथ एक एक सवाल, पूरा काम प्रयास उसी तरीके से किया गया है कि एक एक क्वेश्चन आपको चीजों को अलग मिले। और वो बच्चे जो अभी तक इस चीज पे एक बार सेशन को शेयर नहीं किए हैं, एक बार सेशन जरूर शेयर कर दो मेरे दोस्त। और शुरुआत हो चुकी है। पहला सवाल देखिए, लिखता है यदि आज का दिन, यदि आज शनिवार है तो तैंतालीस दिन के बाद क्या होगा? क्या करोगे तैंतालीस दिन के बाद? तैंतालीस दिन के बाद तैयारी करना दौड़ने की, और क्या करना, तैंतालीसवें दिन दौड़ की स्पीड बना लेगा। देखो तैंतालीस है, तैंतालीस को सात से भाग दे दो, सात को भाग देते हैं जब सात से तो कितनी बार जाता है, सात छंग कितना हो जाता है, बयालीस। आपके पास कितना शेष बचता है? केवल एक शेष बचता है। जो ये एक शेष बचा है ना, ये किसको बोध करता है? रविवार को बोध करता है, रविवार के बारे में बताता है। तो चलो अगले सवाल की बात करते हैं मेरे दोस्त, मेरे अजीज, मेरे भाई, एक बार तेजी के साथ सेशन को शेयर कर दो जल्दी से। कहता है कमीज, कमीज क्या है आपकी? एक परिधान है। यहां पर कमीज क्या है आपकी? एक परिधान है। कमीज क्या है आपका? एक परिधान है। ध्यान से समझिएगा, कमीज क्या है आपका? एक परिधान है। उसी तरीके से आपका टेबल क्या है? टेबल आपका क्या है? एक फर्नीचर है। टेबल क्या है मेरे दोस्त? एक फर्नीचर है। दिखाई दे रहा है क्लियर? मतलब ऐसा तो नहीं है देखने में दिक्कत हो रही है? ये ज्यादा साफ दिखाई दे रहा है कि ये? आप कंफर्म बता दीजिएगा, ये ज्यादा ज्यादा अच्छा दिखाई दे रहा है कि ये? दोनों ऑप्शन है मेरे पास। ये ज्यादा बढ़िया दिखाई दे रहा है कि वो? ये ज्यादा बढ़िया दिखाई दे रहा है कि वो? यहां पर क्या हो जाएगा? टेबल जो हो जाएगा आपका वो फर्नीचर हो जाएगा। ये ज्यादा अच्छा दिखाई दे रहा है, यस सर। चलिए इसी पे फिर पढ़ाते हैं, इसी पे भी पढ़ाते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन किसके आधार पे है? ये ज्यादा अच्छा, दूसरा वाला, मतलब ये वाला एक वाला, ये दूसरा वाला, वो वाला, ये ज्यादा अच्छा है, ये ज्यादा अच्छा है। कौन सा? पिछला वाला। ये ये ज्यादा साफ है, ये ज्यादा सही है, हाँ ये ज्यादा सही है, ये ज्यादा सही है। चलिए अब आगे की बात करते हैं। नहीं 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 नहीं, चलिए, तो मतलब कहने का आशय ये हो चुका है दूसरा वाला, पहला वाला, पहला वाला कौन सा है यार? दूसरा वाला, दूसरा वाला। हाँ सर जी, हाँ सर जी, पहला वाला, दूसरा वाला। आपको मैं, आप लोग गजब खिलाड़ी हो भाई। चलो इसी पे काम करते हैं, गजब खिलाड़ी हो भाई आप लोग भी। चलिए इसी पे करते हैं। अगर ये सही नहीं दिखेगा तो बताइएगा, चेंज कर देंगे। अगर ये सही नहीं दिखेगा तो बताइएगा, चेंज कर देंगे। कहता है माइनस का मतलब कितना है आपका? माइनस का मतलब कितना है? प्लस है। और यहां पर देखिए गुणे का मतलब क्या है? भाग है। गुणे का मतलब कितना है आपका? ध्यान से देखिएगा, गुणे का मतलब कितना है? डिवाइड है।
गुणे का मतलब डिवाइड है, और इसके बाद भाग का मतलब क्या है, माइनस है, और प्लस का मतलब क्या है, गुणा है। यहां पर मेरे पास ऑप्शन बहुत सारे होते हैं, मैं बड़ा लिखूंगा, वहां पर छोटा लिखूंगा, इसलिए उससे हट जाते हैं। यहां पर मैं बड़ा बड़ा लिख पाऊंगा, वहां पर बहुत छोटा छोटा लिखाएगा। छिहत्तर भागे चार और उसके बाद गुणे तेरह माइनस आठ प्लस तीन हो जाएगा। आठ चार से काटते हैं इसको, देखो कितना बार में जाएगा। यहां पर देखो चार इक्यानवे चार, चार नौ छत्तीस, उन्नीस, उन्नीस गुणे तेरह, उन्नीस गुणे तेरह माइनस पांच, देखिए उन्नीस अड़तीस उन्नीस तिरिक संतावन, संतावन का सात हासिल है कितना पांच, उन्नीस इक्यानवे उन्नीस, उन्नीस पांच कितना हो जाएगा, उन्नीस पांच कितना हो जाएगा आपका चौबीस, और चौबीस में से अगर पांच घटा देंगे तो कितना हो जाएगा, चौबीस में से उन्नीस, उन्नीस अड़तीस उन्नीस तिरिक संतावन का सात, उन्नीस इक्यानवे उन्नीस पांच चौबीस, चार, यहां पर देखिए चार इक्यानवे चार बच गया, चार नौ छत्तीस हो गया, यहां पर कितना बच गया, यहां पर इसको घटाए पांच आ गया। सब कुछ सही लिखा हूं, तो यहां पर कहां पे गलती हो रही है, तो बयालीस आ रहा है, ये तो मेरा बयालीस आ रहा है, ये तो मेरा घटाने पे दो सौ बयालीस आ रहा है, और आपने कितना बताया, आपने कितना बताया, दो सौ बयालीस ही तो आ रहा है ना, दो सौ बयालीस ही तो आ रहा है, एक सौ आठ, दो सौ बयालीस, चार सौ बयालीस, आय हाय चार सौ बयालीस। गुरुजी प्रणाम, गुरुजी नमस्कार करते हैं आपको, चार सौ बयालीस बताने वाले भैया, क्या बात है। यहां पर देखिएगा क्या कहता है, निम्नलिखित आकृति को खोलने पर घन का आधार, यहां पर इस शब्द को पढ़िएगा, यहां पर क्या लिखा हुआ है, नहीं बनाया जा सकता है। कौन सी ऐसी डिजाइन है आप जिसे नहीं बना सकते हैं, कौन सी आकृति है, आपको नियम पता होना चाहिए। आपको पता है कि अल्टरनेट सरफेस अपोजिट होते हैं, अल्टरनेट सरफेस विपरीत होते हैं, मतलब ये सतह इसकी क्या है, विपरीत है, ये सतह इसकी क्या है, विपरीत है। तो जहां पर प्लस और ये दिखाई देंगे समझ लीजिएगा वो खेल खत्म है। गोले का विपरीत ये है, गोले का विपरीत ये है, जहां भी ये दिखाई देगा समझ लो उसका खेल खत्म है। जहां पर वर्ग और हैज, वर्ग और हैज दिखाई देता है, जहां पर भी वर्ग और हैज दिखाई देता है उसका खेल खत्म है। मतलब कुल मिलाकर के आपका चौथा ये एकमात्र ऐसा है जिसको आप नहीं बना सकते हो, बाकी को बना सकते हो। दोस्त अगले सवाल की बात करते हैं। देखो यहां पर इस क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन नंबर पांच की बात करते हैं। देखो मेरे भाई, एनोलॉजी, एनोलॉजी आपके क्वेश्चन आपको हमेशा देखने को मिलेंगे, हमेशा से देखने को मिले हैं और देखने को मिलेंगे, इस बात को याद रखिएगा पूरी तवज्जो के साथ। कैमरा थोड़ा नीचे करो, कैसे नीचे करूं बताइए, कैसे नीचे करूं, कुछ नहीं दिख रहा है क्या, कहीं देखने में दिक्कत हो रही है क्या, इधर बताइए। <clears throat> देखिए एफ का मतलब छह होता है, ए का मतलब एक होता है, यू का मतलब इक्कीस होता है, जेड का मतलब छब्बीस होता है। सर जिसको ये चीज याद हो गई ना उसका काम पूरा हो गया, उसका काम पूरा हो गया। ये चीज याद होना बहुत जरूरी है, आपको ये चीज याद होना बहुत जरूरी है। जब आप ये चीज को याद कर लेते हो तो देखो बी का मतलब दो, एफ का मतलब छह, क्यू का मतलब सत्रह, ई का मतलब पांच। यहां से यहां तक कितना होता दिख रहा है आपको, प्लस पांच दिख रहा है।
और जब ये पच्चीस में पांच जोड़ दोगे तो यहां पर देखो पच्चीस में पांच जोड़ोगे तो भैया पच्चीस पांच कितना हो जाएगा तीस, और तीस का मतलब कितना होता है छब्बीस प्लस चार, छब्बीस प्लस चार। यही तो तरीका था ना इस सवाल को पकड़ने का, और कौन सा तरीका था? एक बार पूरी ईमानदारी के साथ देखो, अल्फाबेटिकल सीरीज से एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा, अल्फाबेटिकल सीरीज से एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा। यहां पर सी का मतलब तीन होता है और जी का मतलब सात, सी का मतलब तीन होता है और जी का मतलब सात, के का मतलब ग्यारह होता है और ओ का मतलब पंद्रह। मेरे साथ बोलो, यहां पर देखो तीन में चार जोड़ दोगे सात, सात चार ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, और पंद्रह में जब चार जोड़ दोगे तो उन्नीस, उन्नीस का मतलब कितना हो जाएगा एस। दो ऑप्शन की छुट्टी। यहां पर देखो ई का मतलब पांच और यहां पर नौ, यहां पर देखिए पांच चार नौ और नौ चार तेरह और तेरह चार कितना हो जाएगा सत्रह, और सत्रह चार कितना हो जाएगा बाईस, बाईस का मतलब बी। यहां ओहो सत्रह में चार जोड़ दोगे तो इक्कीस, वी नहीं लिखा हुआ, नहीं तो हम मार दिए होते बी ए। सत्रह चार इक्कीस, इक्कीस का मतलब यू, दोनों में कॉमन था। तेरह तीन सोलह, सोलह तीन उन्नीस, उन्नीस तीन बाईस और बाईस तीन कितना हो जाएगा पच्चीस। ऐसे जोड़ो, ऐसे ऐसे जोड़ो कि जैसे कभी जोड़ा नहीं। किसी ने मुझसे कहा कि सर आबिद सर आज वो कौन सा दिन है, कोई स्पेशल डे है, उस पर कुछ सुनाइए। हमारे एक सर हैं, उन्होंने कहा कि आबिद सर उस पर कुछ सुनाइए, तो मैंने क्या सुनाया जानते हैं कि मैंने सुनाया कि मैंने क्या सुनाया उनको कि क्या सुनाया अभी बाद में सुनाता हूं, पहले इस सवाल का उत्तर बताइए, जल्दी से बताइए। कहें जब से बिछड़ा हूं तुझसे किसी का मिलना रास ना आया, जब से बिछड़ा हूं तुझसे किसी का मिलना रास ना आया, मैंने उड़ा दिए हैं सजर पे बैठे हुए परिंदे। तो आज का दिन तो हमारे भारत में आपको पता है, आज के दिन पुलवामा की घटना हुई थी, तो हमारे लिए तो हम लोगों के लिए तो आज का दिन ब्लैक डे भी है। तो हम हम लोग भारतीय लोग, हमारी संस्कृति और सभ्यता और हम अपने दिवसों को बहुत सेलिब्रेट करते हैं, तो आज का दिवस हमारे लिए बहुत वो है। आज का दिन बहुत काला दिवस का मनाया जाता है, कई अलग अलग तरीके हैं, कई अलग अलग वो शब्द हैं। चलिए आप इस सवाल का उत्तर बताइए, तेजी के साथ बताने का प्रयास करिए, उसमें हम नहीं पढ़ते हैं। इस सवाल को देखिए, पी का मतलब कितना है आठ है, पी का मतलब कितना है आठ है। सुनो ना, देखो ना क्या किया गया। यहां पर देखो जैसे ई है, ई यहां पर लिखा हुआ है, देखो दोनों में कॉमन कुछ चीजें होंगी। ई के लिए क्या लिखा गया, एक लिखा गया। ई के लिए कौन सा शब्द यूज किया गया, एक यूज किया गया। देखो ना, ई के लिए कौन सा शब्द यूज किया गया, एक यूज किया गया। कोई क्या विकल्प ऐसा है, इसको कहते हैं, इसको कहते हैं कंपैरिजन कोडिंग। इसको कहते क्या है, कंपैरिजन कोडिंग कहते हैं। बताओ कहते हैं कि अपनी खामोशी को तोड़ दो आज और अपने आप को साबित करो कि तुम सुपरमैन हो, शक्तिमान हो। हमारा सॉरी, हम सुपरमैन में बिलीव नहीं करते हैं। We are as Indian then we follow the super hero is Shaktimaan. हमारा शक्तिमान, आप शक्तिमान हो तो अपने शक्तिमान, अपनी शक्तियों का राजा जी भरपूर इस्तेमाल करिए और सही उत्तर बताने का प्रयास करिए। बताइए, कोशिश करिए आंसर सही बताने की। यहां पर देखिए एम का मतलब तेरह होगा। कभी भी न, इसका क्वेश्चन आपको दिख जाएगा तो कैसे करोगे, सुनो, आप इसकी नंबरिंग कर दो, दोनों के पहले वालों की नंबरिंग कर दो, दोनों के पहले वालों की नंबरिंग कर दो, कर दिया नंबरिंग। यहां पर देखिए तेरह तीन सोलह, यहां पर कितना हो रहा है, प्लस तीन हो रहा है, तेरह तीन सोलह हो रहा है। आगे देखिएगा चौदह एक पंद्रह हो रहा है। अब आपके दिमाग में एक बात आ गई कि आखिर में अरे सर यहां पर क्या हुआ है, ये तो यहां पर देखो, यहां पर तेरह तीन सोलह दिख गया, यहां पर चौदह एक पंद्रह हो गया कुछ और। तो भैया ये भी लॉजिक हुआ तो जिंदा था ना, चौदह दो सोलह, यहां पर देखिए तेरह दो पंद्रह, यहां पर क्या बन गया आपका last letter, last letter coding बन गया आपका, यहां पर लास्ट लेटर कोडिंग बन गया। देखो उन्नीस दो इक्कीस, अट्ठारह दो सोलह, माइनस टू हुआ, यहां पर कितना हुआ है प्लस टू, यहां पर माइनस टू, पांच दो सात, बीस दो अट्ठारह, चौदह दो सोलह, नौ दो सात, पच्चीस तेईस। यहां पर क्या हुआ लास्ट लेटर कोडिंग में क्या हुआ है आपका प्लस टू माइनस टू, ये नियम लगा हुआ है प्लस टू माइनस टू। तो उन्नीस उन्नीस दो इक्कीस, उन्नीस दो इक्कीस, उन्नीस दो इक्कीस, डी वाला ऑप्शन जैसे ही पकड़ लोगे ना काम खत्म हो जाएगा। इस सवाल को देखिए, यहां पर अल्फाबेटिकल नंबर लिखा गया है, अल्फाबेट से कम से कम चार से पांच सवाल आएगा और ऐसे सवाल तो खूबसूरती है, ये सवाल तो ब्यूटी है, ब्यूटी सुंदरता है इस सवाल में। तोड़िए, एक सेकंड में तोड़ करके बताइए मेरे दोस्त क्या हो जाएगा। सर पहले वाला मेरे दोस्त क्वेश्चन की नंबरिंग करना मैं बहुत धीरे धीरे आराम से बता रहा हूं। देखो टी का मतलब कितना है, वो लास्ट लेटर कोडिंग थी, ऐसे बनी थी, जो नहीं समझ में आया वो ऐसे थी। यहां पर plus two minus two plus two minus two plus two ऐसे था कुछ, ठीक है ना, वो ऐसे बना था, ठीक है ना बाबू, वो ऐसे बना था। <clears throat> समझ गए, अब तो समझ गए होगे, ये इस तरीके से कुछ था वो पिछला वाला। देखो टी का मतलब बीस होता है, ए का मतलब एक होता है, एन का मतलब चौदह, के का मतलब ग्यारह, ई का मतलब पांच, आर का मतलब अट्ठारह। अट्ठारह। आबिद सर है क्या ये? आबिद सर ये है क्या? डिजिट, मतलब डिजिट का सम किया गया है। ये क्या किया गया है? डिजिट का सम, यानी कि अंकों का योग किया गया है, अंकों का योग किया। वो मैं किसी को बता रहा था भाई, गुस्सा मत हो। अंकों का योग किया गया। देखो दो दो जीरो कितना हो गया दो, एक से एक, चार एक पांच, यहां पर एक एक दो, पांच से पांच, आठ एक नौ। हमने क्या किया है, डिजिट सम किया है। अट्ठारह है तो इसको एक प्लस आठ से नौ बनाया है।
इसको हमने एक प्लस आठ से क्या बनाया है, नौ बनाया है। यहां पर देखो P का मतलब सोलह है, सोलह का मतलब एक प्लस छह बराबर सात, U का मतलब इक्कीस है यानी कि दो प्लस एक बराबर तीन, Z का मतलब छब्बीस है यानी कि दो प्लस छह बराबर कितना हो जाएगा आठ, यानी कि Z बराबर आठ, L का मतलब बारह है तो बारह का मतलब तीन, E का मतलब पांच है तो पांच। जो भी आपके दो डिजिट वाले नंबर थे उनको जोड़ करके सिंगल डिजिट में बनाया गया है। जो भी आपके दो डिजिट वाले नंबर थे उनको जोड़ करके सिंगल डिजिट में बनाया गया है। अगला सवाल इसको देखिएगा, लिखता है यदि किसी महीने का पांचवां दिन बुधवार है, बहुत बढ़िया, यदि किसी महीने का पांचवां दिन बुधवार है तो निम्नलिखित में से कौन सा दिन उस महीने के बीसवें दिन के बाद दूसरा दिन होगा? बहुत बढ़िया सवाल है, बहुत बढ़िया सवाल है, बात को समझिएगा। बीसवें दिन के बाद, बीसवें दिन के बाद दूसरा दिन यानी कि बाईस तारीख। कौन सी तारीख भैया? बाईस तारीख। बाईस तारीख की बात करता है, बताइए उत्तर, बताइए उत्तर, बताइए जल्दी बताइए, मैं बोलूंगा नहीं। पांच यहां पर बताइए ना, यहां पर जल्दी से बताइए, पांच तारीख को यह आपको दिया गया, इसमें कितना जोड़ दें? सात सात चौदह, सात दिन जोड़िए या सात दिन घटाइए उसके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता। सात दिन जोड़िए या सात दिन घटाइए उसके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता। सात का गुणज जोड़िए या घटाइए उसके ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता। तो बीस तारीख को क्या हो जाएगा आपका? गुरुवार। इक्कीस तारीख को क्या हो जाएगा? शुक्रवार। और बाईस तारीख को क्या हो जाएगा बाबूजी? शनिवार। शनिवार आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। अगला सवाल देखिएगा, मैं आज आपको एकदम साफ सारी चीजें नजर आएंगी, इसका यही फायदा। देखिए यहां पर जैसे ये है, मैंने इसको जूम कर दिया। इस बोर्ड का यही एक फायदा होता है कि अगर कुछ दिखाई नहीं दे रहा हो तो उसको जूम की किया जा सकता है। आप बताइए, अरे यार आ, ये बताइए सर, एक्चुअल में ये बताइए कि आखिर ये है क्या? चार आकृतियां दी गई हैं जिसमें से तीन किसी ना किसी तरीके से एक समान है और एक अलग है। ये क्या बना दिए हैं? है क्या ये चीज? ये ये आखिर है क्या? ये आखिर है क्या? बताओ, ये आखिर है क्या? इसमें क्या हो रहा है? ये गाचू माचू पता नहीं क्या हो रहा है, जो मर्जी वो बना दिया, कह रहा है कि एक अलग है। सर देखिए इसकी डिजाइन देखिए, इसकी डिजाइन देखिए, इसकी डिजाइन सेम है, इसको छोड़कर सबकी डिजाइन देखिए सेम है। बहुत बढ़िया नजर आई है आपको बात, क्या बात है, एकदम बढ़िया नजर आई है। वर्गों की संख्या बता दीजिए एक बार तेजी के साथ, जल्दी से बताइए कितना हो जाएगा। निम्नलिखित आकृति में कितने वर्ग हैं? बेसिक नियम मालूम है? ए भैया, भैया बेसिक नियम मालूम बा ना? अगर बेसिक नियम मालूम हुए ना भैया तो कर ले बा। यहां पर कहता है निम्नलिखित आकृति में कितने वर्ग हैं? How many squares are there in following figure, how many squares are there in following figure. बताइए कितने वर्ग दिखाई दे रहे हैं। मैं अलग बताता हूं, सामने नहीं आऊंगा, नहीं गुस्सा हो जाओगे आप लोग, बिल्कुल सामने नहीं आऊंगा।
जिसको पता है वो उत्तर बता देगा, जिसको नहीं पता है वो आपस में बैठ करके बात बात तो कोई नहीं करेगा, सबका एग्जाम है। सर देखिए पांच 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 दस, पांच तीन पंद्रह, पांच चौके बीस, यहां पर ये इक्कीस और ये एक बड़ा वाला इक्कीस एक बाईस, बाईस हो गए, इक्कीस एक बाईस। अब मन में एक शंका आ जाती है, सर यहां पर मोर देन चौबीस लिखा हुआ है, सर मोर देन चौबीस लिखा हुआ है, तो जितने लोग मोर देन चौबीस बता रहे हैं ना, तो उनको कहिए अगर मम्मी या पापा या दोस्त या मित्र या अकेले हॉस्टल में रहते हो तो कह दीजिए कि एक घूंट पानी पी लें, उनका दिमाग थोड़ा सा एक्टिव हो जाएगा, उनको थोड़ा आय हाय कोई नहीं बताया, सब लोग बहुत तेज है। पुलिस स्टेशन, आय हाय अपना पुलिस स्टेशन, यार यहीं तो जाना है ना, यार यहीं तो जाना है ना, पुलिस स्टेशन जाना है, पुलिस स्टेशन जाना है, fire station, police station fire station के पूरब में बारह किलोमीटर की दूरी पर है। यार तुम लोग कामयाब हो जाते, सभी लोग हो जाते, कम से कम कहीं कुछ आना होता, मजा आ जाता, मिलते। यहां पर देखो पुलिस स्टेशन जो है, पुलिस स्टेशन जो है वो फायर स्टेशन के किस साइड में है? बारह बारह मीटर पूरब में है। और फायर स्टेशन अस्पताल के उत्तर में कितनी दूरी पर है? नौ मीटर पर है। यह हॉस्पिटल के उत्तर में। तो अस्पताल और पुलिस स्टेशन के बीच की न्यूनतम दूरी, अस्पताल और पुलिस स्टेशन के बीच की न्यूनतम दूरी कौन बताएगा? पाइथागोरस साहब एक लोग थे, उन्होंने कहा था कि अगर ये और ये और यहां पर नब्बे अंश का कोण बन रहा हो तो आप ऐसा करिएगा, इनका वर्ग करके इनको ब्रैकेट में डाल दीजिएगा, ये आ जाएगा। तो एक सौ चौवालीस में जब आप इक्यासी जोड़ते हैं तो कितना हो जाएगा? ये हो जाता है दो सौ पच्चीस, और दो सौ पच्चीस का मतलब क्या हो जाता है? ये पंद्रह किलोमीटर हो जाता है। ये कितना किलोमीटर हो जाता है भैया जी? पंद्रह किलोमीटर हो जाता है। बहुत शानदार, आया जाएगा तुम्हारे जहां रहना बताना, लेकिन सबको सफल जरूर होना है। इस सवाल के उत्तर से आप प्रमाणित कर दीजिए अपने आप को, साबित करिए आप हो मेरे सामने हो। एक बार मेरे दोस्त अपने आप को तेजी के साथ साबित करो इस सवाल से, देखो और बताने की कोशिश करो क्या हो जाएगा। पंद्रह से कितना होता है? दो सौ इक्कीस होता है। अट्ठारह से कितना होता है? तीन सौ बीस होता है। इक्कीस से कितना होता है? चार सौ छत्तीस। ग्यारह से एक सौ सत्रह। कैसे सर? दिमाग में तो बात बैठी हुई है आपकी। जब आपने ये कहा था पंद्रह का स्क्वायर होता है दो सौ पच्चीस में से अगर चार घटा दें तो दो सौ इक्कीस आ जाएगा। अट्ठारह का स्क्वायर होता है तीन सौ चौबीस में से चार घटा दे तो तीन सौ बीस आ जाएगा। इक्कीस का स्क्वायर होता है चार सौ इकतालीस में से अगर चार घटा दे तो कितना हो जाता है? चार सौ सैंतीस।
चार सौ सैंतीस होता है। बहुत बढ़िया, क्या बात है, बहुत शानदार, बहुत जबरदस्त, क्या बात है, बहुत बढ़िया, बहुत ही उत्तम बताए हैं। अगला क्वेश्चन बताइएगा, क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सोलह याद रखिएगा, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं, आराम से करिए और कोशिश करिए हर एक क्वेश्चन पे आपका निगाह बने, ईच एंड एवरी क्वेश्चन पे निगाह बने। इसी तरीके का क्वेश्चन आपका वीडियो में आया था, अभी जो जून में पेपर हुआ था ना वीडियो का, उसमें इसी तरीके का सवाल देखने को मिला था। वीडियो के पेपर में इसी तरीके के कुछ सवाल आपको देखने को मिले थे, ए सेम तरीके से, सही बता रहा हूं, छत्तीस। वहां पर क्या था, क्यूब का खेल था बस। यहां पर देखिएगा दो चार नौ, यहां पर कितना हो जाएगा सोलह, और यहां पर कितना हो जाएगा पच्चीस। सोलह तेरह कितना हो जाएगा तैंतीस, सोलह तेरह कितना हो जाएगा तैंतीस हो जाएगा, सोलह तेरह तैंतीस, सोलह तेरह तैंतीस, सोलह तेरह तैंतीस आपका हो जाएगा। डॉलर यहां पर किसकी बात करता है, डॉलर, येन, यूरो, दिरहम, कैरेट। डॉलर डॉलर, येन, येन कहां की मुद्रा है, जापान की मुद्रा येन, डॉलर अमेरिका की, यूरो, यूरो कहां की है, <coughs> रूस में तो रूबल चलता है, यूरो पता नहीं है, यूरो कहीं चलता होगा। दिरहम, यहां पर देखिए कैरेट जो होता है ना, ये मानक स्टैंडर्ड होता है। कैरेट जो होता है ना स्टैंडर्ड को डिनोट करता है। किसको डिनोट करता है, सोने चांदी, ओ, चांदी और ओ, सोने और हीरे के स्टैंडर्ड को डिनोट करता है कैरेट। कैरेट क्या डिनोट करता है, स्टैंडर्ड को डिनोट करता है। आपके दिमाग में आएगा कैरेट, अरे सर वो जो अंडे वाला कैरेट होता है वो भी तो कैरेट होता है ना। भाई कुछ भी करके आंसर सही निकालो बस, चाहे अंडे वाला कैरेट से निकालो चाहे मुर्गी वाले कैरेट से निकालो। कहता है दी गई आकृति में कितने शिक्षक ना तो विवाहित हैं और ना ही रूढ़वादी हैं, ना ही यहां पर कहते रूढ़वादी हैं। बताइएगा कितने भी टीचर क्या हैं, ना तो विवाहित हैं और ना ही रूढ़वादी हैं। दस शिक्षक ऐसे हैं जो ना तो विवाहित हैं ना तो रूढ़वादी हैं। दस शिक्षक केवल शिक्षक हैं, दस शिक्षक केवल शिक्षक हैं। उन्नीस की बात करते हैं, बताइए, उत्तर बताने का प्रयास करिए सभी साथी। बहुत शानदार, क्या बात है, बहुत बढ़िया, क्या बात है, बहुत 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 उत्तम। देखिए एक बात जानते हैं, एक बात एक बात आपको पता होगी, जब भी कभी बात होती है, जब भी कभी गलत श्रृंखला सीरीज की बात होती है, अगर सीरीज में गैप कम होता है, देखिए इतने बड़े बड़े नंबर हैं, ये तो साबित हो चुका है कि ये अंतर सीरीज है। अब आपको निकालना है गलत पद, और गलत पद कैसे निकालेंगे, ये साबित हो चुका है कि ये वाली संख्या गलत नहीं है, एक संख्या ये गलत नहीं है और दूसरी संख्या आपकी और कौन सी नहीं गलत है, ये ये दो संख्याएं गलत नहीं है। आप नॉर्मली जहां से शुरुआत करेंगे वहां से, जहां से गलत ना हो। तो यहां पर आप देखिए सबसे पहले क्या करेंगे आप, सबसे पहले इसकी बात करते हैं। देखिए कहां पर गलत नहीं है। सबसे पहले आप यहां पर देखते हैं तो तैंतीस नजर आएगा गैप आपको। सबसे पहला गैप क्या नजर आता है? तैंतीस का गैप नजर आता है। किसका गैप नजर आता है भैया? तैंतीस का गैप नजर आता है। फिर यहां पर कितने का गैप नजर आता है? पैंतीस का नजर आता है। यहां पर तैंतीस का गैप नजर आ रहा है और यहां पर कितने का गैप नजर आ रहा है? पैंतीस का। और जब तैंतीस और पैंतीस दिमाग में आता है सर, और यहां पर देखते हैं तो कितने का गैप आ रहा है? उनतालीस का अंतर आ रहा है। यहां पर उनतालीस का गैप आ रहा। और जबकि यहां पर अगर मैं देख लेता हूं, यहां पर देखिएगा, यहां पर आपका कितने इकतालीस का अंतर आ रहा है। सर देखिए तैंतीस पैंतीस सैंतीस उनतालीस इकतालीस, देखो तैंतीस पैंतीस सैंतीस उनतालीस और इकतालीस, यानी कि गुरुजी यहीं पर खेला हुआ है, गुरुजी यहीं पर खेला हुआ है, यानी कि यहां पर पैंतीस हो गया और यहां पर कितना हो जाएगा? सैंतीस हो जाएगा। तो यही आपका गलत है सर, कंफर्म तीन सौ छियासठ गलत है, क्योंकि यहां पर सैंतीस हो जाएगा और प्लस यहां पर उनतालीस हो जाएगा। कितने आराम से आप चीजों को कर सकते हैं, बहुत शानदार। चार सौ चौवालीस नहीं होगा बाबू साहब, बाबू साहब नंबरवा देख करके ही तो बुद्धियां लगाएंगे ना। ए भैया, हे भैया, ऐसे गलती ना कराना। एक बार तेजी के साथ आप सभी लोग सेशन को शेयर करेंगे और बताएंगे। कहता है श्रृंखला में गलत पद का चयन करिए, find the wrong number in given series, गलत श्रृंखला का चयन करें, बताएं। एक बार तेजी के साथ बताइए, गलत श्रृंखला का चयन करिए, बताइए क्या हो जाएगा। चार नौ बीस तेईस आय है, गुणा कर दें, गुणा कर दीजिए और क्या करेंगे, बहुत आसान है, बहुत आसान है, गुणा कर दीजिए। चार दूनी आठ, आठ प्लस एक बराबर नौ, नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह प्लस दो बराबर बीस, बीस दूना चालीस और चालीस तीन तैंतालीस, चार दूनी आठ एक नौ, नौ दूनी अट्ठारह दो बीस, बीस दूना चालीस तीन तैंतालीस। अगर यहां पर गुणा कर देते हैं तो तैंतालीस दूना छियासी, छियासी प्लस चार बराबर कितना हो जाएगा नब्बे, तैंतालीस दूना कितना हो जाएगा छियासी, और छियासी प्लस चार बराबर नब्बे, और नब्बे दूना कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी, और एक सौ अस्सी प्लस पांच बराबर कितना हो जाएगा एक सौ पचासी। अच्छा, आप इस वाले को बता रहे थे शायद, मुझे लगता है कि ये आप इसको बता रहे थे। क्यों भैया, सभी सही है ना? ए भैया एक बार सही चल रहा है ना, मजा आ रही है ना? अरे दोस्तों बताइए ना, तो ये मजा आ रहा है ना, ऐसा तो नहीं लग रहा है ना, हर क्वेश्चन पहचाने लग रहे हैं ना? देखिए मूल मंत्र गुरुजी यही है कि हर क्वेश्चन पहचाना हुआ लगना चाहिए, कोई क्वेश्चन ऐसा ना लगे कि नया दिख रहा है, हर एक सवाल आपको पहचाना हुआ नजर आना चाहिए, इस बात को याद रखिएगा। यहां पर देखिएगा, ऐसा कभी शब्द दिख जाए तो इसमें अगर आपका वर्ड पावर मजबूत होगा तभी आप कर सकते हैं इसको। यहां पर देखिए एक शब्द होता है स्ट्रीब, स्ट्रीब मतलब होता है भूखा, जैसे बहुत सारे लोगों को भूखा भूख लगी होगी।
S T A R E V, starve एक शब्द होता है जिसका मतलब क्या होता है? एक शब्द स्ट्रीव होता है जिसका मतलब क्या होता है? जिसका मतलब क्या होता है? भूखा, जिसे भूख लगी हो, यानी कि भूखा, जिसके अंदर भूख, मतलब ऐसे शब्द होते हैं। और ये शब्द तभी आप कर सकते हैं जब आपकी वर्ल्ड पावर बहुत स्ट्रांग होती है। जब आपकी वर्ल्ड पावर बहुत स्ट्रांग होगी, माथा मत खराब करिएगा। हाँ, लेकिन इसके कुछ शब्द हैं, इसके कुछ अलग शब्द हैं, वो मैं बता देता हूं। कभी कभी फार्मर लिखा रहेगा, मेरे शब्द सुन लो, फार्मर लिखा रहेगा, कभी कभी मदर लिखा होता है, कभी कभी फार्मर। एकदम एग्जाम का शब्द मैं बोल रहा हूं, मेरी बात सुन लीजिए मैं क्या बोल रहा हूं। मैं बता रहा हूं आपको, फार्मर लिखा रहेगा, क्या लिखा रहेगा? फार्मर लिखा रहेगा। क्या क्या लिखा रहेगा भैया? मदर लिखा रहेगा। ऐसे शब्द लिख दिए जाएंगे। फार्मर लिखा रहेगा, मदर लिखा रहेगा, ऐसे शब्द लिख देता है वो। तो उसमें क्या होता है, कोई दिक्कत नहीं होती, आप उसको बता सकते हैं। फार्मर लिख देगा, मदर लिख देगा, उसको याद रखिएगा, मतलब मेरे शब्द याद रखिएगा, भूलिएगा नहीं, जो शब्द मैं बता रहा हूं उनको याद रखिएगा। कहता है संयोजन की सही दर्पण प्रतिबिंब का चयन करें। लिखा नहीं है, शीशा कहां लगेगा? जब भी प्रश्न में लिखा ना हो कि शीशा दाहिने लगा है कि बाएं लगा है कि लेफ्ट लगा है, तब हमेशा आप शीशे को कहां लगाओगे? दाहिने लगाओगे। हमेशा शीशे को कहां लगाओगे भैया? आप दाहिने लगाओगे। हमेशा शीशे को कहां लगाओगे भैया? दाहिने लगाओगे। जब हमेशा शीशे को आप क्या लगाओगे? दाहिने लगाओगे। इस बात को याद रखना। तो आइए काटना शुरू करते हैं। हम लोग तो महान, हम लोग तो शक्तिमान हैं काटने के मामले में। सर देखिए यहां पर देखेंगे तो कितना हो जाएगा? चौसठ। यहां पर देखिए आई जे, यहां पर कितना है? दो सौ छियालीस। आई जे दो सौ छियालीस, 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 यहां तक बढ़िया था। आई जे दो सौ छियालीस टी तक बढ़िया था, ठीक है ना। आप नॉर्मली देखिए वाई तक बढ़िया था, वाई तक बढ़िया था। अब इसके बाद देखिए वाई के बाद क्या दिखता है? डी दिखता है। यहां पर क्या दिख रहा है? जी दिख रहा है। यहां पर एक्स दिख रहा है। दो ऑप्शन तो वैसे ही चला गया। इसके बाद देखिए, और डी के बाद क्या दिखता है? डी के बाद जी दिखता है, डी के बाद जी दिखता है। यहां डी के बाद क्या दिख रहा है? एक्स दिख रहा है। यह भी गलत हो गया। सिर्फ देखना है और बता करके निकल जाना है, सिर्फ देखना है और बता करके निकल जाना है। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर तेईस, बहुत तेजी के साथ बताइए। क्वेश्चन नंबर तेईस आसान है गुरुजी, आसान सवाल है, देखिए और बताइए। और एक बार गुरुजी शेयर कर दीजिएगा सेशन को, सभी मेरे साथी एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर देंगे तो हमें भी थोड़ा एनर्जी मिल जाएगी। एनर्जी तो पूरी भरपूर है क्योंकि एग्जाम का समय है, आपके आपके एग्जाम के लिए उत्साहित तो हम रहते हैं। हम लोग चार को तीन से गुणा कर देते हैं कितना हो जाएगा? बारह। चार को तीन से गुणा कर देंगे तो कितना आ जाएगा दोस्त? बारह आ जाएगा। चार को तीन से गुणा कर दिए बारह आ गया। पांच को चार से गुणा कर दीजिए बीस हो गया। आठ को सात से गुणा कर दिए आठ सते कितना हो जाएगा? छप्पन। आठ को सात से गुणा कर दिए कितना आ गया? छप्पन आ गया। अगला सवाल बताइए, बताइए जल्दी आंसर बताइए आप सभी लोग, क्या हो जाएगा? उत्तर बताने का कोशिश करिए एक बार सभी साथी फटाफट बताएं। क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करते हैं, देखो और बताओ क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस, यहां पर कितना है? दो है, यहां पर चार है। वाह, स्क्वायर कर दे क्या, स्क्वायर कर दे क्या, या क्यूब कर दे, क्या करें जो बोलो। स्क्वायर कर दे क्या, स्क्वायर कर दोगे तो कितना हो जाएगा चार, और जब चार को चार से गुणा करोगे तो कितना आ जाएगा, सोलह ही तो आ जाएगा ना। देखो चार को स्क्वायर करके चार से गुणा कर देते हैं, कितना हो जाएगा, चार चौके सोलह, कहिए हाँ। यहां पर हम तीन का स्क्वायर कर देते हैं, हमने कहा कि दो का स्क्वायर करके चार से गुणा कर देते हैं, कितना आ जाएगा, सोलह आ जाएगा। यहां पर देखिए हमने क्या कहा, तीन का स्क्वायर करके आठ से गुणा कर देते हैं, नौ अठे कितना हो जाएगा, बहत्तर। सवाल ये आता है कि ये गुणा किससे हुआ, इसको काटिए सात से पहले, पहले इसको आप सात से काटेंगे कितना हो जाएगा, देखिए इसको सात से काटेंगे कितना हो जाएगा, सात दूनी चौदह, और कितना बच गया, सात पचे पैंतीस, आए बप्पा रे पच्चीस, ये पच्चीस हो गया। और यहां पर कितना आ जाएगा आपका पांच। जितने लोगों ने पच्चीस बताया है उन सभी को मिलते हैं एक हजार रुपए। अनुराग कुमार को मिलता है एक हजार रुपए का नगद पुरस्कार, जो कि वो आकर के एग्जाम परीक्षा देने के बाद हमसे कलेक्ट कर सकते हैं। अनुराग जी परीक्षा देने के बाद जितने लोगों ने पच्चीस बताया है सबको एक एक हजार रुपए मेरी तरफ से दिए जाएंगे, सभी लोग आकर के कलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है ना। पच्चीस बताने वाले बच्चों को सिर्फ एक हजार रुपए मिलेंगे। पापी हो गए हैं ये लोग, पच्चीस बताएंगे। अरे भैया स्क्वायर कई के गुणा करा गा रहा ना मालिक, तो पांच के स्क्वायर कितना हो गइल बा, पच्चीस ना, अब इससे गुणा करा गा बा ना तो पांचे तो हो ही। हाँ भैया, ए भैया ऐसे गलती करबो। चलो अगला क्वेश्चन की बात करते हैं, ध्यान से देखिए क्वेश्चन नंबर अगले की बात करते हैं। देखो यहां पर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, देखो ना कथन क्या कहता है, कथन क्या कहता है, यह अर्थशास्त्र पर सबसे अच्छा यूट्यूब पाठ्यक्रम है। ओए होए क्या बात है, लिखता है यह अर्थशास्त्र पर सबसे अच्छा यूट्यूब पाठ्यक्रम है, इस विषय का विस्तार से जानने के लिए इसे देखें। राम ने श्याम को सलाह दी। राम का काम सिर्फ सबको सलाह देना है, यही आपका एक तर्क होगा, ये तर्क होगा ही। यहां पर देखिए धारणा क्या कहते हैं, श्याम अर्थशास्त्र सीखना चाहता है, बिल्कुल तभी तो उसको सलाह दे रहे हैं। भाई हम तुमको क्यों बताएंगे कि रीजनिंग पचपन क्वेश्चन आएगी पढ़ लो, मतलब आपकी एग्जाम में आने वाली और आप पढ़ना चाहते हो। श्याम अर्थशास्त्र सीखना चाहता है, अर्थशास्त्र पर अन्य यूट्यूब पाठ्यक्रम उपलब्ध है। देखो कहता है कि सबसे बढ़िया है, इसका मतलब क्या है कि और भी चीजें मार्केट में हैं गुरुजी हैं, मतलब अकेले आपका ही नहीं है, यानी कि अर्थशास्त्र पर अन्य यूट्यूब उपलब्ध है। कहता क्या है, सबसे अच्छा यूट्यूब पाठ्यक्रम है अर्थशास्त्र पर, मतलब और भी है। इसका अर्थ तो यही, तुलना कब करोगे, एक बात बताओ हमको, तुलना कब की जाती है? मोहन जी हरिमोहन यादव जी ये बताइए, तुलना कब की जाती है? जब मार्केट में चीजें उपलब्ध होती है ना, तुलना करने के लिए तो कम से कम दो तीन चार पांच छह होना चाहिए ना, आप तभी तो तुलना करते हो ना। तुलना अकेले थोड़ी ना की जाती है कि हरिमोहन सबसे शक्तिमान लड़का है, ये हरिमोहन से तुलना करने के बाद पता चला, नहीं ना भैया। चलिए इस सवाल का उत्तर बताइए, दी गई आकृति में कितने आयत हैं? नंबर ऑफ रेक्टेंगल बताइए, नंबर ऑफ रेक्टेंगल कितने हैं, कितनी आयत दिखाई दे रही है इस सवाल में, कितनी आयत है बताइए, इसमें बताइए कितनी आयत दिख रही है। आयत की बात करता है, तवज्जो दीजिएगा सवाल पे, आयत की बात करता है, अगर थोड़ी सी सावधानी हटी पूरी दुर्घटना घटी हो जाएगी। आयत की बात करता है, इस बात पे याद रखिएगा। आयत का नियम क्या होता है इस बात को भी जान लीजिए। आयत का नियम होता है कुछ ऐसा, एक दो और तीन। आयत का नियम कहता है कि जो भी आपने नंबरिंग की है उसको जोड़ दीजिए। यहां पर कितना हो जाएगा, छह। आप सबसे पहला काम क्या करोगे, इनकी आयत को जोड़ोगे। एक बार फिर से देख लीजिए, एक बार फिर से देख लीजिए, जितने लोग उत्तर बताए हैं अपना आंसर फिर से चेक कर लीजिए। यहां पर छह हो जाएगा, कहिए हां। यहां पर छह हो जाएगा, कहिए हां। आइए अब इस बॉक्स को देख लेते हैं, इस बॉक्स के अंदर देख लेते हैं। देखिए यहां पर एक है, कहिए हां, यहां पर एक है और इस बॉक्स के अंदर कितना हो जाएगा बाकी, यहां पर देखिए ये एक है और इसको मिला लेंगे दो, और इस बॉक्स में कितना हो गया तीन, इस बॉक्स में तीन हो गया, कहिए हां। आइए अब इस बॉक्स को चेक कर लेते हैं, इस बॉक्स में कितना है, यहां पर यहां से यहां तक देखिए एक है, कहिए हां, यहां से यहां तक कितना है एक है, और यहां पर दो है, यहां पर दो है, ठीक है। आइए इस बॉक्स को देख लेते हैं, इसमें देख लेते हैं, इस वाले बॉक्स में यहां पर देखिए ये हमने गिन रखा है पहले से, यहां से यहां तक देखिए ये एक है और यहां पर ये दो हो गया और ये पूरे वाले को तीन हो जाएगा, ठीक है। अब इस वाले बॉक्स की बात कर लेते हैं, देखो ये अंदर वाले बॉक्स की बात कर लेते हैं। अंदर वाले बॉक्स में केवल आपका ये एक बचा है, हमें लगता है कितना हो जाएगा, यहां पर देखिएगा, यहां पर कितना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा, छह तीन नौ एक दस, और दस के बाद कितना हो जाएगा, दस तीन दस तीन तेरह, यहां पर तेरह, तेरह दो पंद्रह हो जाएगा, यहां पर तेरह दो पंद्रह हो जाएगा। कितना हो जाएगा भैया, तेरह दो पंद्रह हो जाएगा। हमने कितना गिन दिया, पंद्रह गिन दिया, पंद्रह गिन दिया। अब कहां पर एक छोड़ा हूं, अगर कोई बच्चा देख पा रहा हो तो बता दे। पंद्रह हमने तो गिन दिया, बहुत संभाल के गिना, लेकिन पंद्रह तक पहुंचे, पंद्रह तक पहुंचे, बहुत पूरी कायदे से गिने हैं। कहां पर छूटा है बताइए ना, पंद्रह, पंद्रह ही तो गिन पाए हम लोग, पंद्रह तक तो पहुंच गए, सोलहवां कहीं छूट गया है क्या? कहीं तो छूटा है गुरु, सोलह कहीं तो छूट गया गुरु, बहुत भयंकर बेइज्जती हो गई है, खेल खत्म हो गया। कहीं पे तो कुछ है, कोई ज्वाइंट के साथ तो नहीं बना है, कोई ऐसा कहीं पे जो छुपा हुआ साथ में मिला हुआ हो, कोई एक ऐसा जो दिख नहीं रहा हो। देखिए सोलह होगा, हमसे छूट गया है, हमसे छूटा जरूर है कहीं पे, एक एक झूठा। पंद्रह एकदम स्पष्ट दिखाई दे रहा है, पंद्रह में कोई कसर नहीं है, पंद्रह में कोई कसर नहीं। इसमें कितना गिने थे, इसको एक बार और देख लेते हैं। इस वाले नीचे वाले में कितना गिने थे, एक, यहां से यहां तक दो, इस बॉक्स को नहीं गिने। ये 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 सर मिल गया, ये वाला हमने इस वाले में केवल एक गिना है ना, इस वाले में हमने केवल एक गिना है ना, जबकि इस वाले में देखिए यहां से यहां से यहां तक भी है। देखिए ध्यान से देखिए, ईमानदारी से देखिए, यहां से यहां से यहां से यहां तक, इस बॉक्स में दो था, हमने एक गिना था जबकि दो था, सोलह हो जाएगा। हमने एक गिना था जबकि दो था, सोलह हो जाएगा, एकदम कंफर्म। वही वाला जहां पर हमने एक लिखा था वहां पर दो होगा, उसमें दो था, बॉक्स में दो था, ठीक है ना, एकदम क्लियर दो था। जो बच्चे देख पाए थे वो समझ गए थे। चलिए ईमानदारी से आप ही को दिखा रहा हूं, पंद्रह तो गिनाया ही था मैं। अगला सवाल बताइए क्या हो जाएगा क्वेश्चन का, यहां पर देखिए क्या हो जाएगा। देखिए जब दर्पण सामने रखा हो, याद रखिएगा कभी भी टॉप और बॉटम में कोई परिवर्तन नहीं होता, टॉप और बॉटम में कोई परिवर्तन नहीं होता। अच्छा ए लिखना जानते हो, ए लिखना जानते हो, सबसे ज्यादा समस्या यहीं पे होती है। देखो जैसे ए लिखा जाता है ना, ये जो आप ए लिखते हो ना, ये एक दर्पण प्रतिबिंब ही है। तो ये जो लाइन ऐसे गई है ना, इसकी दर्पण इमेज ऐसे बनेगी, इसकी ऐसे बनेगी। तो जैसे ये जो ऐसे बनी है ना, इसकी दर्पण इमेज ऐसे बनेगी और ये ऐसे, मतलब ये कोना रंगा हुआ रहेगा आपका, ये कोना जो है आपका रंगा हुआ आएगा, ये कोना जो है आपका रंगा हुआ आएगा। कोई ना कोई ऑप्शन तो कट ही जाएगा इससे। एक ऑप्शन ये कट गया, एक ऑप्शन ये कट गया, एक ऑप्शन ये कट गया, ये आपका सही हो गया। कितना बढ़िया तरीका था बताइए, ईमानदारी से बताइए। मैंने क्या बताया, अंग्रेजी वर्णमाला का ए जैसे लिखते हो ऐसे लिख दो, और अंग्रेजी वर्णमाला का ए क्या बताता है, लाइन बताता है। देखो ये ऐसे जो था ये कैसे बनेगा, ये ऐसे बनेगा, और ये पोर्शन आधा रंगा हुआ है, ये पोर्शन आधा रंगा हुआ है। लो यही चाहिए ना, यहां पे मिला ना यहां पे मिला ना यहां पे मिला, बात खत्म, नील बटा सन्नाटा। अगले सवाल की बात करते हैं। देखिए यहां पर आपको याद रखना है एक बात हमेशा, क्या याद रखना है, जो नियम है वो हमेशा किस पे निर्भर करता है। एक बार कमेंट बॉक्स अगर भर जाए, अगर सच में तुम मुझसे पढ़ रहे हो, और मैं आपको बार बार इस चीज को सिखाया हूं कि सबसे पहले किसको चेक करते हैं, सबसे पहले किसको चेक करते हैं, कमेंट बॉक्स में बताइए। डिवाइड को। सबसे पहला नियम किसके लिए आता है, डिवाइड को। अगर आसानी से डिवाइड नहीं हो रहा है तो तेरह तेरह छब्बीस, तेरह तेरह उनतालीस, तेरह चौके बावन, तेरह पच्चीस पैंसठ, तेरह संग अठहत्तर, तेरह सत्ते इक्यानबे, तेरह सत्ते इक्यानबे, तेरह सत्ते इक्यानबे, सात पच्चे पैंतीस, पैंतीस आठ कितना हो जाएगा तैंतालीस, तैंतालीस माइनस सात बराबर कितना हो जाएगा छत्तीस। अब इससे बढ़िया कैलकुलेशन का लोगे, इससे बढ़िया कैलकुलेशन और क्या चाहिए, और बेहतरीन कैलकुलेशन और क्या हो सकती है इसकी, आप बताइए। बेहतरीन कैलकुलेशन है ना सर, बताइए। शाबाश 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 शाबाश। यहां पर बताइए सात से, हाँ पहचाना हुआ शब्द। अब मुस्कुराहट तो चेहरे पे आई ही होगी, मुस्कुराहट तो चेहरे पे आई ही होगी इसको देख करके। कुछ नंबर होते हैं, आप याद रखिएगा, कुछ नंबर है होते हैं, जैसे ये एक सौ दस, एक सौ बत्तीस, यहां पर एक सौ छप्पन, एक सौ छप्पन, ये सब नंबर आपको याद होने चाहिए, ये सब नंबर आपको याद होने चाहिए, इस बात को याद रखिएगा। यहां पर एक सौ छप्पन, ऐसे नंबर याद होने चाहिए। यहां पर ये क्या है, जैसे सात है, सात का क्यूब क्या है हम बाद में बताएंगे, वो नंबर क्या है, ये नंबर क्या है मैं बाद में बताऊंगा। ये क्या है, दस गुणे ग्यारह है, ये ये क्या है, ग्यारह गुणे बारह है, ये ये क्या है आपका, ये बारह गुणे तेरह है, बारह गुणे तेरह है। जैसे यहां पर देखिए सात का क्यूब कितना हो जाता है, तीन सौ तैंतालीस हो जाता है। तीन सौ तैंतालीस माइनस सात बराबर कितना हो जाएगा, तेरह में से सात गया, तेरह में से सात गया कितना हो जाएगा, तेरह में से सात गया कितना हो जाएगा, तेरह में से सात गया कितना हो जाएगा, छह सात तेरह, और यहां पर कितना हो जाएगा छत्तीस, यहां पर क्या हो जाएगा ये हो जाएगा। उसी तरीके से ग्यारह का क्यूब कितना होता है, तेरह इकतीस होता है, तेरह इकतीस माइनस ग्यारह बराबर कितना हो जाएगा, तेरह बीस, तेरह इकतीस माइनस ग्यारह बराबर कितना हो जाएगा, तेरह बीस। बहुत शानदार। अगला बताइए, आय हाय ये बढ़िया है, ये अच्छा सवाल है। एक सवाल मुझे उम्मीद है ऐसा कुछ आपके एग्जाम में देखने को मिल सकता है। यहां पर लिखता है एक जन्मदिन की पार्टी में एक डब्बे के अंदर बयासी चॉकलेट थी। बहुत समय मत खराब करना, ऐसे ही करना, देखो कैसे करोगे। यहां पर देखो, यहां पर कैसे करोगे, बयासी चॉकलेट थी जन्म, यहां पर कहता है एक जन्मदिन की पार्टी में एक डब्बे के अंदर बयासी चॉकलेट थी, बच्चे ने उसमें से चौबीस चॉकलेट ले ली। देखो ऐसे ही करते चलना, ज्यादा समय खराब किए फिर तुम जिम्मेदार। बारह में से चार गया कितना हो जाएगा आठ, यहां पर सात में से दो गया पांच, अट्ठावन। लेकिन बाईस वापस रख दी, मतलब लेकिन बाईस वापस रख दी, जोड़ दो, यहां पर कितना हो जाएगा आठ दो दस, यहां पर अस्सी हो जाएगा। फिर उसने सत्ताईस चॉकलेट बाहर निकाल ली। खेल रहा है बच्चा जैसे आप खेलते हैं, तीन, यहां पर सात में से दो गया पांच, तिरपन। फिर उन्नीस वापस बॉक्स में डाल दी। बहुत मूड में बच्चा बैठा हुआ है, देख लीजिए उसके पास कुछ है नहीं, मम्मी देख नहीं रही है, मम्मी नहीं देख रही, नहीं तो उनकी औकात सही हो जाती। हमारे जमाने की मम्मी होती तो कान के नीचे दुई पड़ाका मारी होती, सही हो जाता। अंत में डब्बे में पंद्रह चॉकलेट निकाल देता है। अंत में डब्बे में से कितना चॉकलेट निकाल लेता है, पंद्रह चॉकलेट। बारह में से पांच गया कितना हो जाएगा, बारह में से पांच गया सात पांच बारह है, सात पांच होता बारह हो गया। अंत में डब्बे से पंद्रह चॉकलेट निकाल लेता है। सही चल रहा हूं यहां पर, देखिए सही चल रहा हूं, बारह यहां पर, अच्छा यहीं पे गलत कर दिया था। यहां पर आपका चौहत्तर बचेगा, यहां पर चौहत्तर बचेगा, सेवेंटी फोर, यहां पर seventy four, seventy four minus पंद्रह कर देंगे तो कितना हो जाएगा, चौदह में से पांच गया नौ, और यहां पर कितना हो जाएगा फिफ्टी नाइन। उनसठ चॉकलेट डब्बे में बची है। कितनी चॉकलेट भैया बची है डब्बे में? उनसठ चॉकलेट। क्या बात है, सभी लोगों ने, जितने लोगों ने उनसठ चॉकलेट बताया उनके मुंह में मिठास आ गई होगी, और जिनके मुंह में मिठास आ गई है समझ लीजिए उनका सही आंसर। जितने लोगों ने उत्तर उनसठ बताया है सभी के मुंह में मिठास है। शाबाश, क्या बात है, चॉकलेट की मिठास आर पार।
अम्मा मियाँ क्या बात है, टॉफी निकला दिए यार चॉकलेट के नाम पर, धोखा देते हो तुम भी यार, गजब व्यक्ति हो। हाँ हाँ मेरी है, खाइए। यहां पर कहता है कुछ लाल लड़के हैं, कुछ लाल, देखो ये कुछ लाल क्या हैं, लड़के हैं। कुछ लाल क्या हैं आपके, लड़के हैं। कुछ लाल क्या हैं, लड़के हैं। और सभी लड़के क्या हैं, छोटे हैं। सभी लड़के क्या हैं आपके, छोटे हैं। निष्कर्ष की बात करते हैं, गौर करें आप, ध्यान से देखिए। यहां पर कहता है सभी लड़के लाल हैं, सभी लड़के लाल हैं, गलत बात। कुछ छोटे लाल हैं, कुछ छोटे क्या हैं, लाल हैं। दूसरा आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा, दूसरा आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। उनसठ होगा दोस्तों, उनसठ ही तो मैंने बताया था भैया, उनसठ है तो मैंने बताया था, कहीं कुछ गड़बड़ किया है? नहीं, उनसठ ही सही है भैया, उनसठ ही तो बताया है मैंने, उनसठ ही तो बताया है। चौरासी, चौरासी कहां पर था? तो ये कैसे सही हो गया, ये ये आंसर फिर कैसे आ गया? गजब संयोग है भाई साहब, कैसे ये उत्तर आ गया यार, ये ये उत्तर कैसे फिर आ गया यार, ये बताइए, ये आंसर कैसे आ गया, ये आंसर कैसे आ गया फिर? अच्छा, यहां पर मैंने जोड़ गलत दिया है, ये मतलब एक एक इतना संयोग एक साथ में एक ही प्रश्न में कैसे हो सकता है? यहां पर मैंने जोड़ा कितना गलत है, ये बहत्तर होता जोड़ने पे और मैंने इसको कितना कर दिया है, चौहत्तर कर दिया है। ये बहत्तर होता जोड़ने पे मैंने इसको चौहत्तर कर दिया था, तभी तो उत्तर ही आ गया। चलिए आप सही कर लीजिएगा, चौरासी चॉकलेट ये बयासी कर देते हैं, इसको बयासी कर देते हैं, कर लीजिएगा, सही कर लीजिएगा, बहुत बड़ा बहुत बड़ा वो नहीं है, अरे बहुत बड़ा मसला नहीं है मालिक, आप भी ना जबरदस्ती वाली बात करते हैं सर, आप भी जबरदस्ती वाली बात करते हैं, आप लोग भी जबरदस्ती वाला खेल रहे हैं हम लोगों से। अरे सर चौरासी था सर, सर चौरासी था, मैंने बयासी लिखा था, आप सही कर लीजिएगा, उसमें बहुत बड़ी बात नहीं है। चौबीस घटा देंगे कितना हो जाएगा, ये साठ हो जाएगा, साठ में बाईस जोड़ देंगे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा बयासी हो जाएगा, बयासी में से फिर माइनस सत्ताईस कर देंगे कितना हो जाएगा, बारह में से सात गया पांच, और यहाँ पर सात में से कितना गया, सात में से दो गया कितना हो जाएगा पचपन, और पचपन में उन्नीस वापस डाल में दे डाल देता है, नौ पांच कितना हो जाएगा, नौ पांच चौदह, यहाँ पर कितना हो जाएगा नौ पांच चौदह, यहाँ पर पांच छह चौहत्तर, और चौहत्तर माइनस कितना कर देंगे, पंद्रह कर देंगे, ये आ जाएगा। वो तो आपको बताने के लिए था, नहीं तो और तेज सॉल्व हो जाता, वो तो कर लीजिएगा सर ना। हाँ हो गया हो गया। चलिए अगले सवाल की बात करते हैं, ध्यान से देखिएगा। हाँ मैंने सही कर दिया मालिक, मैंने देखा नहीं था, उससे कोई फर्क नहीं, नियम मायने रखता है ना। मान लीजिए बयासी ही होता तो उससे इतना बड़ा कौन सा पहाड़ टूट गया था उसको लेकर के, उसको लेकर के इतना कौन सा बड़ा पहाड़ टूट गया था सर।
सर बयासी होता, चौरासी होता, सौ होता, डेढ़ सौ होता, सर वो पहाड़ टूटने वाली बात नहीं थी। इधर देखिए छह मित्र हैं, ए बी सी डी ई और एफ, अलग अलग लंबाई के हैं। यहां पर कहता है ए केवल सी और ई से लंबा है। सर शब्द को समझिएगा, इस सवाल को करने के तरीके पे ध्यान से देखिएगा, इस सवाल को करने के तरीके पे ध्यान दीजिएगा। देखिए एक दो तीन चार पांच छह, ये छह लोग हैं, ए केवल सी और ई से लंबा है। ए जो है वो केवल लंबा है किससे, सी और ई से। पांचवें छठवें पे सी ई आएंगे, ए चौथे नंबर पे आएगा। और यहां पर क्या कहता है, डी बी जो है वो डी से, यहां पर देखिए बी जो है वो डी से छोटा है लेकिन डी सबसे छोटा नहीं है। यहां पर कहता है बी जो है, बी जो है वो डी से छोटा है, बी जो है वो डी से छोटा है लेकिन डी उसमें से सबसे लंबा नहीं है। बी जो है वो डी से छोटा है लेकिन डी उसमें सबसे लंबा नहीं है। तो सबसे लंबा कौन है, एफ। तो सबसे लंबा कौन है, एफ। यही तो तरीका है ना सर, आराम से आप नंबरिंग करके बता दीजिए। इधर सबसे लंबे लोग थे एक नंबर, छह नंबर सबसे छोटे लोग थे। हम अगले क्वेश्चन को बात करते हैं। ये आपका कौन सी कोडिंग है, ये आपका देख करके कोडिंग करने वाले। कभी कभी कोडिंग में बड़े बड़े सवाल भी आपको देखने को मिलेंगे, कभी कभी कोडिंग में बड़े बड़े सवाल भी आपको देखने को मिलते हैं जो ऐसे एक्सप्लेन करते हुए ज्यादा दिखेंगे। जैसे देखिए एस का मतलब कितना हो रहा है, उन्नीस हो रहा है, और आर का मतलब कितना हो रहा है, अट्ठारह हो रहा है। उन्नीस और अट्ठारह माइनस एक, यहां पर देखिए सोलह, सोलह में से एक घटा दोगे पंद्रह, पंद्रह का मतलब ओ। यहां पर देखो ए का मतलब एक हो रहा है और यहां पर ये पच्चीस हो रहा है, एक से पच्चीस हो रहा है, मतलब कितना हो गया आपका माइनस दो। यहां पर देखिए पांच में से माइनस दो कर दोगे सी हो जाएगा। फिर तेरह से कितना हो रहा है, गौर से देखिए, आय हाय, तेरह से कितना हो रहा है, दस हो रहा है। फिर तेरह से दस हो रहा है, माइनस तीन, यहां पर पंद्रह में से माइनस तीन कर दीजिए कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। आगे चलते हैं, पी से कितना हो रहा है, यहां पर देखिएगा, यहां पर क्या, यहां पर देखिए पी का मतलब कितना हो जाएगा सोलह, सोलह से कितना हो रहा है बारह हो रहा है, माइनस चार, यानी कि सोलह में से माइनस चार कर देंगे तो बारह हो जाएगा, फिर से एल हो जाएगा। अब कोई आंसर होता हुआ आंसर, अरे भाई साहब गजब खेल है यार, यहां तक देखिए कॉमन ही चल रहा है, लास्ट वाले ही नंबर से सॉल्व होता। यहां पर देखिए पांच था, पांच में से कितना माइनस हुआ है, दो दो चार छह, पांच में से माइनस छह माइनस हुआ है, तो यहां पर भी पांच में से माइनस छह होता तो लास्ट में वाई ही आ जाता। देखिए कुछ करना भी नहीं था, नकल मार के भी आप कर सकते थे, नकल मार के भी आप कर सकते थे, इस बात को याद रखिएगा। अगला सवाल बताइएगा, इस क्वेश्चन को देखिएगा, कभी कभी ये सवाल भी देखने को मिलते हैं। देखिए यहां पर कहते हैं वॉलेट को फोन कहा जाता था। सेंटर पर वॉलेट लेकर के मत जाना, पर्स लेकर के मत जाना, कैश लेकर के पैसे रख लेना, कैश रख लेना, एक I D card रख लेना, पर्स एग्जाम सेंटर पे वॉलेट मत ले जाना, फोन कतई मत ले जाना। वॉलेट को फोन कहा जाता है, तो अपने साधन से जाना फिर उसमें रखना। वॉलेट को फोन कहा जाता है। फोन को चश्मा, चश्मा भी नहीं लेके जाना है अगर पावर वाला नहीं है तो। चश्मे को पुस्तक कहा जाता है, पुस्तक भी नहीं ले जाना। ये तो वो है जो जो नहीं लेके जाना है। यहां पर ले क्या जाना है, नगद और कार्ड, यही दो चीज लेके जाना है, पेन। यहां पर कहता है तो नगद रुपए और कार्ड रखने के लिए क्या उपयोग किया जाता है? नगद रुपए और कार्ड रखने के लिए क्या उपयोग किया जाता है? वॉलेट। और वॉलेट को क्या कहता है? फोन। वॉलेट को क्या कहता है? फोन कहता है। वॉलेट को क्या कहता है? फोन। पुस्तक। वॉलेट को क्या कहता है? फोन कहता है। ध्यान से समझिएगा, फोन। चलिए अगले क्वेश्चन को बताइए क्या हो जाएगा। बेहतरीन सा आसान सा क्वेश्चन है, डायरेक्शन टेस्ट से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, ये तो कंफर्म है। बताइए कैसे चलें अब यहां पर, ध्यान से देखिएगा, इसको बताइए। नीरज पूरब दिशा में बीस मीटर चलता है। नीरज जो है वो पूरब दिशा में बीस मीटर चलता है, फिर दाहिने मुड़ता है और दस मीटर जाता है, फिर दाहिने मुड़ता है दस मीटर जाता है, फिर बाएं मुड़ता है और बीस मीटर जाता है। अब वह प्रारंभिक दिशा से किस दिशा में, प्रारंभिक बिंदु से किस दिशा में? ये पूरब है, ये दक्षिण है, इसको कहेंगे दक्षिण पूर्व। इसको क्या कहेंगे? दक्षिण पूर्व कहेंगे भैया, दक्षिण पूर्व इसको कहेंगे। क्या कहेंगे भैया? दक्षिण पूर्व कहेंगे, ठीक है ना। इसको क्या कहेंगे? दक्षिण पूर्व। आपको एक बात बता दें दोस्तों, आपको एक बात बता दें कि आपका जो एग्जाम सेंटर है उसमें आप क्या क्या नहीं ले जा सकते हैं। सुनिए, आपका जो सेंटर है वहां पर आप क्या क्या नहीं ले जा सकते हैं। सुनिए, कोई भी बच्चा, कोई भी छात्र क्या नहीं ले जाएगा। सुन लीजिए एक बात को, देखिए आप ठीक है मान लेते हैं बहुत दूर सेंटर है, तब आप कुछ और चीजें ले जा सकते हैं, जैसे मोबाइल, पर्स वर्स ले जा सकते हैं, बहुत दूर सेंटर है। लेकिन अगर घर के अगल बगल में है तो अपने बाइक वाइक से जाना तो अलग चीज है, उसमें डिग्गी उग्गी में रख लेना। कोई ऐसा सामान लेना ले जाना जो तुमको परेशान करे, जो बाद में तुम्हारा ध्यान, तुम पेपर देने जाओ और तुम्हारा ध्यान ये लगा रहे कि अरे यार मेरा सामान तो वहां पर फंसा हुआ है। मतलब ऐसा कोई सामान मत ले जाना जिससे तुम्हारा ध्यान फंसा रहे। यकीन मानिए ऐसा कोई सामान मत ले जाना। जैसे मान लीजिए मैं एक रिंग पहनता हूं और ये रिंग क्या है, बहुत पुरानी रिंग है, मतलब ये पता नहीं किसकी, मेरे दादा की थी, फिर उसके बाद उनसे, अब ये क्या है, मुझे बहुत दिन से मैं पहना हूं तो ये हाथ में जाम हो गई है। अब मुझे कोई परीक्षा देने जाना होता है तो मुझे या तो निकलवाना पड़ेगा या तो कटवाना पड़ेगा। तो मैं अब पेपर देने गया था तो जानते हैं इस पे क्या किया था उन्होंने, इस पे उन्होंने टेपिंग की थी, टेपिंग की थी और वार्निंग की थी। हमने जब वो चेक कर लिए पूर्ण रूप से कि जब ये नहीं निकल रही है, तब उन्होंने क्या किया था, इस पे टेपिंग किया था। तो वही बात मैं आपसे भी कहना चाहता हूं कि आप ऐसी चीजों को मत लेके जाइएगा जो आपको वहां पर बाद में थोड़ा सा एम्बेरस फील कराए, आपको थोड़ा सा डिस्टर्ब कर दे। तो ऐसी चीजों को कतई मत लेकर के जाइएगा। चलिए अब छब्बीस से बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, ध्यान से देखिएगा। छब्बीस से हो रहा है आपका सात सौ दो, छब्बीस से बात हो रही है सात सौ दो की बात हो रही है, छब्बीस से बात हो रही है सात सौ दो की। कैसे आएगा छब्बीस से सात सौ दो, बताइएगा। ऐसा कैसे एक हजार किलोमीटर कैसे दूर हो सकता है, इतना दूर तो किसी का सेंटर ही नहीं दिया यार। छब्बीस का स्क्वायर कितना होता है, आप लेते जाइएगा सभी साधन। यहां पर कितना हो जाएगा, छब्बीस का स्क्वायर कितना हो जाता है, छह सौ छिहत्तर हो जाता है। छब्बीस का स्क्वायर कितना हो जाता है, छह सौ छिहत्तर हो जाता है। और छह सौ छिहत्तर में अगर छब्बीस जोड़ दें, यहां पर देखिए छह छह बारह, सात दो नौ एक दस, यहां पर कितना हो जाएगा, सात सौ दो हो जाएगा। उसी तरीके से सत्ताईस के स्क्वायर की बात करते हैं तो कितना हो जाता है, सात सौ उनतीस। और सात सौ उनतीस में अगर सत्ताईस जोड़ देते हैं, नौ सात सोलह, यहां पर पांच, और कितना हो जाएगा, सात सौ छप्पन। सात सौ छप्पन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। सात सौ छप्पन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले की बात करते हैं, ध्यान से देखिएगा। इधर देखिए यहां पर कितनी किसकी बात करते हैं, जैसे यहां पर देखते हैं क्या है, ये P का मतलब कितना हो रहा है सोलह, क्या यहां आप इसको देखिए, ये T का मतलब कितना हो रहा है बीस। जो आपका एग्जाम होगा उसमें पेन रहेगी आपके पास में, पेन से ऐसे कर लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। यहां पर देखिए V का मतलब कितना होता है बाईस, और यहां पर Y का मतलब कितना होता है पच्चीस। ऐसे लिख लीजिएगा, S बराबर उन्नीस और U बराबर इक्कीस और D बराबर चार और E बराबर पांच। पहले कितना हुआ है, पहले हुआ है प्लस चार, फिर कितना हुआ है प्लस तीन, फिर प्लस तीन ही तो हुआ है ना, सोलह चार बीस और बाईस तीन उतना हो गया, उन्नीस दो, फिर कितना हुआ है प्लस दो, फिर प्लस एक, मतलब ये आपका जुड़ता चला गया। तो देखिए चार चार में दो जोड़ दे, यहां पर देखिए चार चार आठ, आठ का मतलब एच, ये दोनों ऑप्शन चले गए, सोलह तीन उन्नीस, ये आपका बिल्कुल आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा। तीसरा उत्तर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले सवाल की बात करते हैं, चलिए सब्स्टिट्यूट की बात करते हैं। सब्स्टिट्यूट का संबंध किससे है, रिलीफ से है। सब्स्टिट्यूट का मतलब क्या, आप अच्छा सुने होंगे, कोई अगर मेडिकल स्टोर पे कभी दवा लेने गए होंगे आप लोग, यहां पर देखिए अगर सब वो कभी मेडिकल ऐसे ही इंग्लिश में ही लिखा रहेगा, हिंदी में नहीं रखेगा। यहां पर देखिए सब्स्टिट्यूट का मतलब क्या हो जाएगा, रिलीफ हो जाएगा। उसी तरीके से यहां पर किसकी बात करता है, ट्रांसलेशन की बात करता है, तो यहां पर क्या हो जाएगा, रिमूवल हो जाएगा। यहां पर ये उसी से निर्भर करेगा, उसी के ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है ना। चलिए यहां पर हम आगे की बात करते हैं, जो भी अब जो भी रिलेशन होगा उसको देख लीजिएगा, अब कैसे है वो समझ लीजिएगा। ऐसी चीजें कभी कभी आती हैं। सर जी बयासी नहीं चौरासी, अच्छा आप बहुत पीछे हैं। यहां पर देखिएगा कुछ लोग पीछे हैं, अरे पढ़ना शुरू करिए ना यार। सर टाइम को देख करके तो आज क्लास लगाया ही नहीं हूं सर, टाइम के हिसाब से तो क्लास लगाया ही नहीं हूं सर, मैंने अपने मर्जी से लगाई है साल क्लास, कसम से बता रहा हूं, मत करो ऐसा कमेंट ना। नहीं पढ़ने का मन है आप जाइए सो जाइए।
सभी का सभी को सिलेक्शन थोड़ी ना लेना है, कुछ लोगों को तो भीड़ भी दिखानी होती है ना एग्जाम में। सर ये मैं अपनी मर्जी से लगा के हूं, सुबह दस बजे पढ़ाया हूं, यकीन माने कसम खा के कह रहा हूं, ये मैंने अपनी मर्जी से क्लास लगाया हूं, ना संस्था की तरफ से है ना उसकी तरफ से है, सिर्फ ये लिए कि मैक्सिमम आपको मिल जाए। कसम खा के कह रहा हूं, संस्था की तरफ से ये नहीं कहा गया कि क्लास लगाइएगा रात में पढ़ाइए। मैं सुबह से अपनी सारी क्लासेस पढ़ाया हूं, आठ घंटे पढ़ाने के बाद ये क्लास स्टार्ट किया हूं कि यार ज्यादा से ज्यादा हो जाए, कम से कम एग्जाम के बाद तुमसे शकल मिला सकूं, नजर मिला सकूं, इसलिए ये क्लास लेकर के आया हूं। जो सुबह में पढ़े हैं वो जानते हैं कि सुबह पढ़ा करके दस बजे से मैं पढ़ा रहा हूं कि क्वेश्चन कहीं से कुछ भी मिल रहा है, अच्छा क्वेश्चन अच्छा कंटेंट लेकर के आऊं कि जिससे आपको लाभ मिल जाए। तुम्हारे ही लिए लेके आया हूं बाबू, नहीं पढ़ना है चले जाओ, काहे बाकी लोगों को डिस्टर्ब कर रहे हो, जो पढ़ना चाह रहे हो उनको तो पढ़ने दो। एन का मतलब चौदह है, क्यू का मतलब सत्रह है, टी का मतलब बीस है और यहां पर इसका मतलब तेईस है। यहां पर देखिए चौदह तीन सत्रह, सत्रह तीन बीस, बीस तीन तेईस। यहां पर देखिए ये बीस है, ये बाईस है और ये चौबीस है। यहां पर देखिए बीस दो बाईस, बाईस दो चौबीस और चौबीस दो छब्बीस। यहां पर सब में प्लस टू हुआ है, यहां पर सब में प्लस थ्री हुआ है। यहां पर देखिएगा सात तीन दस और दस तीन तेरह, तेरह तीन सोलह, यही आपका अलग हो जाएगा सबसे, ये आपका सबसे अलग हो जाएगा, ठीक है ना, ये आप सबका अलग हो जाएगा सबसे। यहां पर अगला प्रश्न देखिएगा, मुक्केबाजी कहां पर की जाती है? रिंग में की जाती है। मुक्केबाजी आपकी कहां पर की जाती है? रिंग में की जाती है। कोर्स यहां पर खेल, यहां पर देखिएगा अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, ध्यान से देखिएगा। मुक्केबाजी कहां होती है? रिंग में होती है। गोल्फ कहां खेला जाता है? गोल्फ कोर्स में खेला जाता है। यहां पर देखिए बेसबॉल कहां खोला, बेसबॉल कहां खेला जाता है? डायमंड में खेला जाता है। और तैराकी कहां की जाती है? पूल में। तैराकी कहां पे की जाती है? पूल में। तो देखिए यहां पर देखिए, यहां पर खेल है, पहले आपका क्या दिया गया है दोस्त? खेल दिया गया। मुक्केबाजी खेल है, कहां पर होता है? रिंग में। गोल्फ खेल है, कहां पर होता है? खेलने की स्थान कोर्स है। बेसबॉल कहां पर होता है? डायमंड में होता है। उसी तरीके से तैराकी, तैराकी कहां होती है? पूल में होती है। ये उल्टा लिखा है। यहां पर तुमको एक बात सीखने को मिल गई, बेसबॉल कहां पे होता है? डायमंड में होता है। बेसबॉल कहां पर होता है? डायमंड में होता है। यह चीज आपको सीखने को मिल गई। इस सवाल को देखिए, यहां पर रोटेशन होगा हंड्रेड परसेंट, सिर्फ घूर्णन है, रोटेशन है। देखिएगा यहां पर, देखिएगा यहां पर किसकी बात करता है? P Q R S, P Q R S anti clockwise, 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 P Q S R, ये आपका अलग हो जाएगा, ये आपका अलग हो जाएगा। एंटी क्लॉकवाइज सारा खेल तो मतलब वो था क्रम बदल रहा था, क्रम उसका आगे पीछे था। चलिए उत्तर बताइए, आंसर बताने का प्रयास करिए। क्या कहता है क्वेश्चन? यहां पर अट्ठाईस से कितना लिखता है? सात सौ चौरासी। दिमाग में आता है यार छह सौ चौरासी, ओ छह सौ छियासी सुने थे, छह सौ छियासी सुने थे, सात सौ चौरासी क्या होता है? दिमाग में आता है अरे ये तो स्क्वायर है, क्योंकि वर्ग होता है ना आठ के पीछे, आठ का वर्ग कितना होता है? चौसठ, मतलब आठ का इकाई अंक चार होता है, मतलब अट्ठाईस का वर्ग क्या है? सात सौ चौरासी। उन्नीस का स्क्वायर कितना है? तीन सौ इकसठ। तेईस का स्क्वायर कितना होता है? पांच सौ उनतीस। सत्रह का स्क्वायर कितना होता है? दो सौ नवासी। यहां पर पांच सौ उनतीस की जगह कितना लिखा है? पांच सौ उनतालीस लिखा है। पांच सौ उनतीस की जगह मेरे दोस्त कितना लिखा गया है? पांच सौ उनतालीस। मेरे भाई मेरे दोस्त, एक बार आप सभी साथी सेशन को अगर लाइक कर देंगे, अभी सभी लोग सेशन को अगर एक बार लाइक कर देंगे तो एक अलग मजा आ जाएगा, एक अलग उत्साह हो जाएगा। तो दोस्त एक बार सेशन को लाइक जरूर कर दीजिए और बताइए आप क्या है इस सवाल का उत्तर। यहां पर देखिए ऐसा ही सवाल आपका पी ई टी में पूछा गया था, जो पी ई टी का पेपर हुआ था उसमें यह सवाल पूछा गया था। ऐसा सवाल आपके पी ई टी में पूछा गया था। उम्मीद है कि ऐसा एकदम हूबहू सवाल आपको देखने को मिलेगा। पांचवें स्थान पर कौन सा शब्द आएगा? पांचवें स्थान पर कौन सा शब्द आएगा? देखिए और बताने का प्रयास करिएगा। कैसे बताएंगे पांचवें स्थान पे कौन सा शब्द आएगा? चलिए काटते हैं। डब्ल्यू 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 सब में काट दीजिए, सबके डब्ल्यू को काट दीजिए, सबके आर को काट दीजिए, सबके ए को काट दीजिए। अब बात आई ये आती है, यहां पर देखिए सी का मतलब तीन है, एन का मतलब चौदह है, एस का मतलब उन्नीस है, टी का मतलब बीस है, पी का मतलब सोलह है। यही आपका आ जाएगा चौथे पांचवें नंबर पे, क्योंकि ये पांचवें पे आएगा, ये चौथे पे आएगा, ये तीसरे पे आएगा, ये दूसरे पे आएगा, ये पहले पे आएगा। समझ गए ना क्या करना है? समझ गए ना क्या करना है? हाँ या ना बोल दो एक बार, हाँ या ना बोल दो भैया, समझ गए तो। यहां पर बताइए पिताजी माताजी का संबंध आ गया, बताएंगे उत्तर? उत्तर बताइए ना क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। ध्यान से देखिए, बताइए क्या हो जाएगा। जैसे यहां पर आपके सामने ये एक सवाल आएगा एग्जाम में, इसको देखेंगे तो आप भी मुस्कुराएंगे, चलो कम से कम एक नंबर तो फिक्स हो गया ना। आप पढ़ो इतना, पढ़ो इतना, यहां पर क्या पढ़ो, यहां पर पढ़ो P divided by Q, P divided by Q। P जो है वो Q का भाई है, बनाओ ऐसे, देखो जो P है वो भाई हो गया, किसका भाई हो गया? Q का। सॉल्व कितनी बात हुई? इतनी बात हुई सॉल्व। आगे पढ़ो, Q plus T, Q plus T का मतलब क्या हो जाएगा? Q जो है वो T का पुत्र है, Q जो है वो बेटा है, किसका बेटा है? T का बेटा है।
Q plus T, यहां पर ये सॉल्व हो गया। आगे देखिएगा क्या लिखता है, T minus B, T minus B का मतलब क्या हो जाएगा, T जो है वो V की पत्नी है, T को पत्नी बना दीजिए, किसकी पत्नी बना दीजिए, V की पत्नी बना दीजिए। हम आगे की बात करते हैं, देखिए V into L, V into L का मतलब क्या हो जाएगा, V जो है वो L का पिता है, V जो है वो फादर है, किसका फादर है, L का पिता है, V जो है वो L का फादर है, पिता है। खूबसूरती देखिए यहां पर, देखिए L divided by K, L divided by K, L जो है वो K का भाई है, L is the brother of K। क्या मैंने गलत बना दिया है क्या? एक बार आप सभी लोग बताइए क्या मैंने गलत बना दिया है, क्या मैंने गलत बना दिया है? सवाल आता है L का P से क्या संबंध है, L P का क्या हो जाएगा, भैया मेरे राखी के बंधन को निभाना, भाई यहां पर क्या हो जाएगा भाई, सर दिखाई नहीं दे रहा। अरे सर ये बढ़िया बात कर दी है सर, L का P से क्या संबंध है सर, अब दिखा, मैं तो पढ़ भी रहा था सर ना, सर मैं तो पढ़ भी रहा था भाई, एकदम सही बनाया था सर। सुनिए ये सवाल एग्जाम में आए कैसे करोगे सर, ये सवाल एग्जाम में आए कैसे करोगे, ये सवाल एग्जाम में आएगा कैसे करोगे? जो पूछा है आपसे, कहता हॉट, यहां पर हॉट की बात करता है, ऐसे लाइन खींच देना हॉट पे, वहां पर मत खींचना कॉपी में, पेपर में यहां पर खींचना हॉट, इसमें आपका उत्तर छिपा हुआ है। चाइनीज कोडिंग है, यही आपका, इन्हीं तीन अक्षर में आपका उत्तर छुपा हुआ है, इन्हीं तीन अक्षर में आपका उत्तर छिपा हुआ है हॉट का कोड। चलिए देखते हैं, ब्रिंग हॉट फूड, यहां पर देखिए, यहां पर आपसे क्या कट जाएगा, फूड कट जाएगा। जब आप फूड काटोगे तो कौन सा शब्द कटेगा, यहां पर देखिएगा, फूड काटोगे तो कौन सा शब्द कटेगा, यहां पर कौन सा शब्द कटेगा, देखो दोनों में कोई ना कोई शब्द तो कट ही रहा है, P U L P U L cut जाएगा। अब सवाल ये आता है, ब्रिंग का कोड आता है सर, ब्रिंग का कोड क्या हो जाएगा सर? पूरा तलाशा कहीं ब्रिंग नहीं दिखा, पूरा तलाशा कहीं ब्रिंग नहीं दिखा, पूरा तलाश आया लेकिन कहीं भी ब्रिंग नहीं दिखा। और जितने लोगों ने यह बताया can not be determine, बिल्कुल सही जवाब बताया। जितने लोगों ने can not be determine बताया बिल्कुल सही जवाब बताया। और बाकी लोग क्या बता रहे हैं मालिक, बाकी लोग क्या बता रहे हैं, बाकी लोग क्या बता रहे हैं, एक बार तेजी के साथ बताइए, बाकी लोग क्या बता रहे हैं एक बार सभी लोग बताइए, ध्यान से देखिए, बताने की कोशिश करिए। हाँ सही है ना, बुद्धि काम की। इस सवाल को देखिए, पेन चलाने की जरूरत नहीं है, यकीन मानिए पेन चलाने की जरूरत नहीं है, बस ऐसे देखिए। एक लड़के का परिचय देते हुए लीला ने ऐना से कहा, एक लड़के का परिचय देते हुए लीला ने ऐना से कहा, एक लड़के का परिचय देते हुए लीला ने ऐना से कहा, मेरे दादा दादी की इकलौती संतान का इकलौता पुत्र है। मेरे दादा दादी की इकलौती संतान यानी कि मेरे पिता, मेरे पिता का बेटा है वो।
मेरे पिता का बेटा है। एक लड़के के परिचय देते हुए लीला ने क्या कहा? मेरे पिता का बेटा है। लड़का लीला से किस प्रकार संबंधित है? मेरे पिता का बेटा है, मेरे पिता का बेटा है, मेरे पिता का क्या है? बेटा है। फादर बता रहे, बक पापी रिश्ते को बर्बाद कर रहा है, बहुत मारेंगे। एक लड़के का परिचय देते हुए लीला ने क्या कहा? लीला क्या कहती है? मेरे दादा, यहां पर देखो, मेरे दादा का इकलौता बेटा, मेरे दादा का इकलौती संतान, मेरे दादा की इकलौती संतान यानी कि मेरे पिता, मेरे पिता का बेटा है वो, मेरे पिता का बेटा है वो, तो मेरा क्या हुआ? वो मेरा क्या हो गया? भाई हो गया। वो मेरा भाई है, वो मेरा भाई है। क्या बात है भैया, ताक बड़े भाई ताकत होते हैं। आप में से जितने लोग बड़े भाई हैं सभी लोग ताकत हैं, और जितने लोग छोटे भाई हैं वो सभी के पास ताकत है। यहां पर देखिएगा, यहां पर देखिए, इस सवाल को देखिए क्या कहता है। एनालॉजी का सवाल है गुरुजी, गुरुजी एनालॉजी का सवाल है, कुछ तो गड़बड़ है सर, घूम रहा है कुछ। सर देखिए अंदर वाला गोला, सर बाहर वाले को देखिए, मजेदार बात सर, सर अंदर वाला क्या हुआ है ना, अंदर वाला सर एंटी क्लॉकवाइज नब्बे डिग्री घूम गया, नब्बे डिग्री एंटी क्लॉकवाइज अंदर वाला घूम गया है। क्या बात करते हैं, सही बता रहा हूं भाई, एंटी क्लॉकवाइज नब्बे एंटी क्लॉकवाइज घूम गया। जब इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाओगे तो मालिक ये ऐसे एरो अंदर आ जाएगी, ये निपट जाएगा, ये निपट जाएगा, ये निपट जाएगा, यही आपका सही हो जाएगा। और ये ये वाला बाहर वाला गोला क्या हुआ है, जो ये बाहर गोला था ये नब्बे डिग्री क्या हो गया, क्लॉकवाइज हो गया। जब ये नब्बे डिग्री क्लॉकवाइज हो जाएगा तो यहां पर आ जाएगा। तो सही है, एकदम सही है। चलिए क्या बात है भैया, क्या बात है भैया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। यहां पर देखिएगा, ये ये सवाल एक आते हैं, यहां से एक सवाल आते हैं सर, इसको करना बहुत आसान होता है सर। इसमें तीन नियम होते हैं, तीन तरीके के सवाल होते हैं। यहां से सवाल आपको देखने को हमेशा मिलेगा, मतलब एक सवाल यहां से आपको देखने को मिलता है, और ये सवाल उन्हीं के लिए है जिनका कैलकुलेशन बहुत अच्छा है। देखिए जोड़ना बहुत आसानी से, देखिए बारह प्लस पांच, बारह पांच सत्रह, सत्रह एक अट्ठारह, अट्ठारह बीस कितना हो जाएगा अड़तीस, अड़तीस आठ कितना हो जाएगा छियालीस, अड़तीस आठ, अड़तीस आठ छियालीस, और छियालीस और पांच कितना हो जाएगा इक्यावन, और इक्यावन अट्ठारह कितना हो जाएगा इक्यावन दस इकसठ, इकसठ, इकसठ और आठ कितना हो जाएगा सिक्सटी नाइन। यहां पर सिक्सटी नाइन माइनस टू कर दे तो सेवेंटी सिक्स हो जाएगा। सर इतना बढ़िया आपका जोड़ होना चाहिए। सर परीक्षा देने जा रहे हो ना, बहुत दिन से मेहनत किए हो ना सर, इतने दिन से मेहनत कर रहे हो, अगर मैंने सही जोड़ा है तो बताइए सर, इतने दिन से मेहनत कर रहे हो, इतना बढ़िया तो जोड़ होना ही चाहिए ना। यहां पर देखिए एम का मतलब तेरह, तेरह पांच अट्ठारह, अट्ठारह तीन इक्कीस, तेरह पांच अट्ठारह, अट्ठारह तीन इक्कीस, इक्कीस आठ कितना हो जाएगा उनतीस, उनतीस एक तीस, तीस चौदह कितना हो जाएगा चौवालीस, चौवालीस नौ कितना हो जाएगा तिरपन, और तिरपन तीन कितना हो जाएगा, तिरपन तीन कितना हो जाएगा छप्पन, छप्पन माइनस दो बराबर कितना हो जाएगा चौवन।
सर इस तरीके से कुछ जोड़ना आपको करेगा, सर इस तरीके से आपको जोड़ना पड़ेगा। सर मैं मूड में होता हूं ना सर, मेरा कैलकुलेशन सुपर हो जाता है, और जब सर वो होता है ना तो देखिए पीछे चौरासी को बयासी लिख देता हूं। सर चौरासी को बयासी लिख दिया था पीछे, और यहां पर देखिए मैंने आपको जोड़ के कैसे दिखाया है, यहां पर मैंने आपको जोड़ करके कैसे दिखाया। तो जोड़ना गलत मत करना गुरु, इकाई अंक से भी किया जा सकता है, इस बात को भी याद रखिएगा। वर्गों की संख्या, बने वर्गों की संख्या, हाय बप्पा रे कैसे गिना जाएगा, अरे बप्पा रे बप्पा कैसे गिनेंगे, हाय दद्दा रे दद्दा, मिर्जापुर वाले छोटे वाले दद्दा, हाय दद्दा रे दद्दा कैसे गिना जाएगा। एक दो तीन दो तीन, ऐसे जो नियमुआ ही चल रहा था ना, ढूंढिए देखिए यहां पर एक दो तीन, एक दो तीन, ये बेसिक डिजाइन थी भैया, ये भैया ये बेसिक डिजाइन थी। एक दो तीन चार, दो तीन चार, गुणा कर दीजिए, चार गुणे चार प्लस तीन गुणे तीन प्लस दो गुणे दो प्लस एक गुणे एक, सोलह सोलह नौ चार एक बराबर तीस। एक ही विकल्प है, काहे लिए एक ही विकल्प है। इधर या देखिए ना भैया, यहां पर देखिए ये अंदर वो पांच थी है, तीस प्लस पांच बराबर पैंतीस। अब एक के बाद एक ठू नहीं बचा है, एक को ना बचा बा, एक को ना बचा बा, ये बात का याद रख लो भैया। चलो पैंतीस, अगला सवाल बताओ, अगला सवाल बताइए मेरे दोस्त, तेजी के साथ बताने का प्रयास करिए और सभी लोग एक बार फटाफट तेजी के साथ सेशन को शेयर और लाइक जरूर करेंगे। चलिए अगला सवाल बताइए, आंसर बताने का कोशिश करें, बताइए क्या हो जाएगा भैया। सर ये क्या है, ये आखिर पहली बार इतने इतने जमाने में पहली बार ऐसा क्वेश्चन देखने को मिलता है। इतने छोटे छोटे नंबर से अचानक से इतना बड़ा नंबर, इतना छोटा छोटा नंबर अचानक से इतना बड़ा नंबर, आखिर है क्या है भैया? इतना छोटा छोटा नंबर फिर अचानक से इतना बड़ा नंबर, ये क्या हुआ है? यहां पर प्लस वन कर दें, यहां पर प्लस वन कर दें, यहां पर प्लस गुणे वन कर देते हैं, यहां पर प्लस टू कर देते हैं, यहां पर गुणे दो कर देते हैं। यहां पर कितना हो जाएगा, यहां पर कितना हो जाएगा, चौदह दो सोलह नहीं हुआ, नहीं हुआ क्या करें, और नहीं हुआ तो क्या करें, और नहीं हुआ तो क्या करें भैया, क्या कर सकते हैं? कोई और तरीका बताइए, ऐसा कोई तरीका बता दीजिए कि जिससे सही हो जाए, जिससे कि सही हो जाए। कोई एक तरीका तो ऐसा बताइए कि जिससे सही हो जाए। सर कुछ तरीका तो सोचना पड़ेगा, एक सौ छिहत्तर को छोटा करना पड़ेगा। और यहां पर अगर बात करते हैं कैसे करें बताइए, एक सौ छिहत्तर कैसे आएगा, एक सौ छिहत्तर कैसे आएगा, एक सौ छिहत्तर कैसे आएगा, कोई तरीका बताइए। हमारे दिमाग में एक तरीका आ रहा है, कितना वेरीफाई है उस बात को देख लेते हैं। मेरे दिमाग में एक तरीका ये आ रहा है, देखिए आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह, बाईस, मतलब बाईस को अगर आठ से गुणा कर दिया जाए तो एक सौ छिहत्तर हो जाएगा। कहिए हाँ सर। इसको गुणा कर दिया जाए तो एक सौ छिहत्तर हो जाएगा। कहिए हाँ सर। यानी कि अगर आप यहां पर क्या करते हैं, प्लस आठ कर देते हैं और प्लस गुणे आठ कर देते हैं तो ये कितना हो जाएगा, एक सौ छिहत्तर हो जाएगा। अब बताइए क्या इसके साथ आप जाएंगे? यहां पर आप प्लस आठ कर देते हैं और यहां पर वो कर देते हैं, क्या आप इसके साथ जाएंगे? क्या इस नियम के साथ जाएंगे आप लोग बताइए? क्या आप सभी साथ देंगे, मानेंगे इस बात को, हाँ या ना बताइए? समर्थन करेंगे इस बात का? समर्थन करना पड़ेगा, समर्थन देना पड़ेगा, आपको जाना पड़ेगा इस चीज के साथ। इस बात को याद रखिएगा। यहां पर जैसे गुणे एक और यहां पर किए थे गुणे आठ, और वो दोनों संख्याएं कॉमन, और कोई ऐसा नंबर है ही नहीं कि प्लस आठ चौदह में आठ जोड़ के आठ से गुणा करके वो नंबर लाया जा सके। तो समर्थन तो करना पड़ेगा, साथ तो देना पड़ेगा सर। चाहे मैराथन दौड़ें, देखिए मैराथन कभी अकेले नहीं दौड़ी जाती है, इस बात को याद रखिएगा। मैराथन कभी अकेले नहीं दौड़ी जाती है, मैराथन सामूहिक रूप से दौड़ी जाती है, और जब आप साथ देंगे तभी मैराथन होगी। मैराथन अकेले नहीं दौड़ा जाता है कि आबिद सर अकेले दौड़ रहे हैं, साथ दीजिए, हाँ या ना बोलते रहा करिए। उसी तरीके से शीत निद्रा, ओए होए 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 भाई साहब, शीत निद्रा, शीतकाल में जो शीत निद्रा हैबिनेशन होता है, यहां पर हैबिनेशन आपको पता है जो भालू आलू होते हैं, यहां पर क्या होता है, जो भालू होता है, जो रेगिस्तान वो बर्फ में जब जो पाए जाते हैं, पोलर बियर जो होते हैं, पोलर बियर आपने नाम सुना होगा, जो पोलर बियर होते हैं वो क्या करते हैं, पोलर बियर क्या करते हैं, जब बहुत ज्यादा सर्द, बहुत ज्यादा बर्फ गिरने लगती है, खाने पीने को कुछ नहीं होता है, तो क्या करते हैं, हैबिनेशन में चले जाते हैं, अपने आप को सुला लेते हैं, मतलब दो दो तीन तीन छह छह महीना सोते रहते हैं, वो छह छह महीना सोते रहते हैं।
वो जो कुंभकर्ण वाली स्थिति जानते हैं ना, उसी तरीके से वो सोते रहते हैं, उनको जगाने की जरूरत ही नहीं है। मतलब आराम से सोया पड़ा है आदमी, सोया पड़ा है, फिर से सीजन जब वो बरसात खत्म होती है, गर्मियों का मौसम आता है, बर्फ पिघलना शुरू होती है, तो बेचारे फिर से जाग जाते हैं और फिर घूम घूम के खूब खाते हैं खाते हैं, फिर उसके बाद अपने आप को फिर से उसी स्थिति में ले जाते हैं। प्रकृति का नियम है, हमारा आपका नियम नहीं है। ईश्वर ने उनको ताकत दी है, इंसानों को दी होती तो आधे से ज्यादा सोते ही रहते हरदम। कहता है क्वेश्चन मार्क को प्रतिस्थापित क्या कर सकता है? देखिए क्वेश्चन मार्क को प्रतिस्थापित क्या कर सकता है, बताइए बताइए क्या कर सकता है। चलिए यहां पर आप देखते हैं कितने का अंतर दिख रहा है। यहां पर कितने का अंतर दिख रहा है? नौ का। यहां पर किसका अंतर दिख रहा है? सोलह का। यहां पर कितने का अंतर दिख रहा है? तीस का। यहां पर कितने का दिख रहा है? इकतीस, सोलह, तीस का। यहां पर कितने का अंतर दिख रहा है? यहां पर देखिए छत्तीस। यहां पर आपका तिरसठ, तिरसठ में यहां पर कितना मिल गया आपको? इधर यहां पर चार एक, यहां पर चार में से एक गया, ये हो गया ग्यारह में से इक्यावन का अंतर। यहां पर इक्यावन का अंतर हो गया, तेरह में से चार गया नौ, और इसके बाद देखिए आठ में से एक गया सात, सेवेंटी नाइन का अंतर। सही है, गैप सही निकाला हूं, एक बार कैलकुलेशन बता दीजिएगा, कैलकुलेशन सही है ना। यहां पर देखिए कितने का अंतर है, प्लस सात का अंतर है। यहां पर आपका कितने का अंतर है, चौदह का अंतर है। यहां पर सात तरीके इक्कीस का अंतर है। यहां पर सात चौके अट्ठाईस का अंतर है। सात सात चौदह सत्रह इक्कीस, सात चौके अट्ठाईस, सात पच्चे पैंतीस का अंतर हो जाएगा। आठ पांच कितना हो जाएगा, यहां पर पैंतीस का अंतर हो जाएगा, यहां पर पैंतीस का, यहां पर नौ पांच चौदह चार हासिल आया एक, सात तीन दस, दस एक ग्यारह, एक सौ चौदह, एक सौ चौदह जोड़ दीजिए, चार तीन कितना हो जाएगा, सात नौ एक दस का जीरो, एक एक दो एक तीन, यहां पर कितना हो जाएगा, यहां पर तीन सौ सात, तीन सौ सात आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तीन सौ सात मेरे दोस्त आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तीन सौ सत्तर कौन बताया था, एक बार सकलिया हम देख लें तीन सौ सत्तर वाले की। हे भैया तीन सौ सत्तर का है बता दिए थे। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, अब है अट्ठारह पर है, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह पे हो अब है, लाइव आ जाओ भैया, बाबू साहेब लाइन पर आ जाओ। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह आप क्या बताएं। क्वेश्चन नंबर इसकी बात करते हैं, निम्नलिखित में से न्यूनतम रेखाओं की आवश्यकता होगी, मिनिमम नंबर्स ऑफ लाइन की बात करते हैं, बताइएगा। यहां पर न्यूनतम रेखाओं की बात करते हैं, देखिए न्यूनतम रेखाएं क्या हो जाती है, horizontal vertical diagonal, horizontal vertical diagonal. न्यूनतम रेखाएं एक दो तीन चार पांच, ये कौन सी रेखा है, ये हॉरिजॉन्टल रेखा, बताइए। उत्तर की बात करते हैं, देखिए यहां पर बारह आपने बताया बारह, यहां पर हॉरिजॉन्टल कितनी हो गई आपकी, यहां पर कितना है पांच, यहां पर हॉरिजॉन्टल कितनी रेखा है पांच है। वर्टिकल की बात करते हैं, देखिएगा यहां पर एक दो तीन चार पांच, छह सात आठ नौ एक दस, यहां पर ये दस हो गया, दस पांच पंद्रह। भैया आपने बारह कैसे बताया था? एक बार गुरुजी थोड़ा हमें भी ज्ञान दीजिए, गुरुजी हमें भी थोड़ा ज्ञान दीजिए। बारह बताने वाले कौन सी दो लाइनें खा गए थे आप? सर भूख लगी है खाना खाइए ना, लाइन क्यों खा रहे हैं? घर वाले देखेंगे तो कहेंगे मेरा बच्चा देखो लाइन खा रहा है, रिकॉर्डेड वीडियो है। ओ my God, भगवान ने इनको इतनी शक्तियां दी हैं, इतनी शक्तियां दी हैं इस बच्चे को ना, इतनी शक्तियां दी हैं ना, ये देख करके बता देता है कि रिकॉर्डेड वीडियो है या लाइव वीडियो है। कितना तेजस्वी लड़का है भैया, कितना ज्ञानी लड़का है। हमारे आपके बीच में नए बाबा हैं, इनको ज्ञान हो जाता है, इनको ज्ञान की प्राप्ति हो जाती है। अरे निर्लज्ज कहीं के, पढ़ लो पढ़ लो। हाँ ज्ञानी बाबा इधर पढ़ाई नहीं कर रहे हैं, ये ये देख करके बता दे रहे हैं कि oh my God Abid sir is not a live recorded class. पढ़ लो भैया, लाइव है, लाइव पढ़ेंगे, रिकॉर्डेड पढ़ेंगे। यहां पर देखिए इस सवाल का उत्तर बताइए क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। आंसर बताइए क्या हो जाएगा, तेजी के साथ बताइए, सभी लोग बताइए, उत्तर बताइए क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। ध्यान से देखिए और बताने का प्रयास करिए। सर बताइए क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर, ध्यान से देखिए और बताने का प्रयास करिए। डी आंसर जितने लोग बताए हैं, कोई बताया है? क्वेश्चन नंबर अट्ठारह एक बंदा बार बार कमेंट कर रहा है, कौन गलती हुई है क्या क्वेश्चन नंबर अट्ठारह में? कोई क्वेश्चन नंबर अट्ठारह में कोई गलती हुई है क्या? यार हुई तो नहीं होगी यार, तुम बता रहे हो बार बार, वही बार बार कमेंट कर रहा है। बाद में देख लेंगे मेरे लाल, अगर तू क्लास में है तो, इंसान है तो भाई रुक जा, बाकी तो मैं कुछ नहीं कहूंगा उसके आगे, नहीं बुरा मान जाएगा तू। यहां पर देखो एक सौ अट्ठानबे प्लस नौ माइनस कितना हो जाएगा, तीन नवा सत्ताईस और गुणे चौदह। यहां पर देखिए कितना हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा, नौ आठ नौ सत्रह सात, यहां कितना हो जाएगा दो सौ सात माइनस, यहां पर देखिए चौदह नवैया एक सौ छब्बीस, चौदह नवैया एक सौ छब्बीस होता है ना, जब इसको घटाएंगे तो कितना हो जाएगा इक्यासी, आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। डी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, डी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। हम अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, ध्यान से देखिएगा, हम अगले सवाल की बात करते हैं, ध्यान से देखिए और बताने की कोशिश करिए क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। बताइए क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर, तेजी के साथ बताइए और सही उत्तर बताने का प्रयास करें आप सभी लोग। <clears throat> ध्यान से देखिए क्या हो जाएगा तेजी के साथ। देखिए D V G I T M, D V G I T M, यहां पर देखिए D V G I T M, इसके बाद कहता है एन आर, यहां पर ध्यान से देखिए एन आर टी एस मैं देख रहा था। यहां पर देखिए डी वी आई, यहां पर डी का मतलब कितना है, डी का मतलब चार है, आई का मतलब नौ है, यहां पर चौदह है और उन्नीस। यहां पर देखिए चार पांच नौ, नौ पांच चौदह, चौदह पांच उन्नीस, उन्नीस पांच कितना हो जाएगा, उन्नीस पांच चौबीस, चौबीस का मतलब कितना हो जाएगा एक्स। यहां पर देखिए बाईस बीस अट्ठारह सोलह, यहां पर चौदह, चौदह का मतलब क्या हो जाएगा N, X N, X N आपका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, एक्स एन आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न बताइए तेजी के साथ, उत्तर बताइए क्या हो जाएगा, सभी लोग बताएं।
जल्दी जल्दी बताइए क्या हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की बात करते हैं, देखो बच्चे और बताओ। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की बात करते हैं, देखिए और बताने का प्रयास करिए। सभी लोग बताइए क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, पी के लिए आठ लिखता है, पी के लिए कितना लिखता है, पी के लिए क्या लिख रहा है, आठ लिख रहा है। कैसे आखिर पी के लिए आखिर आठ कैसे लिख रहा है? लिख रहा होगा सर, कंपेयर करके आप भी लिख दीजिए, कौन मना कर रहा है। पी के लिए आठ लिख रहा है, कंपेयर करके आप भी लिख दीजिए। आर के लिए कितना लिख रहा है, नौ लिख रहा है, आर के लिए नौ लिख रहा है। देखिए अगर नवासी से ऑप्शन शुरू हुआ, अगर नवासी से विकल्प शुरू हुए तब आपके लिए लाभ है, तब आपके लिए लाभ है, क्योंकि आई के लिए दो है। यहां पर देखिए आई के लिए कितना है, दो है। यहां पर एन के लिए कितना है, गौर से देखिए एन के लिए कितना है, एन के लिए आपका कितना है, चार है, एन के लिए कितना है, चार है। और सी के लिए कितना है आपका पांच, और ई के लिए कितना है आपका चार, ये आपका बन जाएगा। तो नवासी चौबीस चौवन, नवासी चौबीस चौवन है, है क्या? एन के लिए कितना था, एन के लिए कितना था यार, एन के लिए एक था ना, यहां पर एन के लिए एक था, नवासी इक्कीस चौवन। यहां पर देखिए ये आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहां पर तीसरा वाला आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। चले अगले सवाल की बात करते हैं, थोड़ा जोश में जनता, एक बार पूरी जनता सभी लोग तेजी के साथ बताएंगे। चलिए सभी लोग सेशन को लाइक कर दीजिए भैया, सभी साथी एक बार लाइक कर दें। सी होगा मास्टर जी, अरे बाप रे बाप, सी होगा मास्टर जी, हमको लगा गाना गाने वाले हैं लोग जी। पार्ले जी, पबजी, राणा जी। कैलकुलेटर यहां पर कहते हैं लालटेन है, कुछ कैलकुलेटर ध्यान से देखिएगा, सम कैलकुलेटर are लालटेन, सम कैलकुलेटर are क्या हो जाएंगे, देखिए कुछ कैलकुलेटर क्या है आपके, लालटेन है, कुछ कैलकुलेटर क्या है, लालटेन है, और कुछ लालटेन क्या है आपके, मोबाइल है। सम लालटेन्स are mobile. निष्कर्ष की बात करते हैं सब भाई, कुछ कुछ से तो कोई सभी कभी आ ही नहीं सकता है, ये कोई भी कभी नहीं आ सकता है। कहते हैं कोई मोबाइल लाल, कुछ मोबाइल लालटेन है, कुछ मोबाइल लालटेन है, ये सही हो जाएगा। आप कहेंगे आपने पढ़ा ही नहीं, आपके मन में एक बात ये आएगी कि कहेंगे कि आपने पढ़ा ही नहीं सर सवाल को, बिल्कुल मैंने नहीं पढ़ा। यहां पर देखिए कोई और कुछ तो आएगा ही नहीं यहां पर देखिए, लेकिन हाँ आपके मन में एक सवाल यह आता है, कहता है सभी मोबाइल कैलकुलेटर हैं, सभी मोबाइल क्या है, कैलकुलेटर हैं, और कोई मोबाइल लालटेन नहीं है, कोई मोबाइल लालटेन नहीं है, तो पढ़ने की जरूरत नहीं थी, पढ़ने की जरूरत नहीं थी, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखिए, कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है, आप कर लोगे, हंड्रेड परसेंट आप कर लोगे, सेम क्वेश्चन सेम लॉजिक है। इसको बताइए क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का उत्तर बताइए। थोड़ा तेजी के साथ भी चलेंगे, ज्यादा क्वेश्चन है, कुछ क्वेश्चन ऐसे ओरल भी छोड़ेंगे, कुछ क्वेश्चन आपको ओरल भी बता करके छोड़ेंगे। क्या कहते हैं, इजाजत है?
सर कुछ कुछ देर तो पढ़ेंगे ही सर ना, कुछ देर अब आए हैं तो इतनी मेहनत करके रुके हैं रात में, तो थोड़ी देर तो और तो पढ़ेंगे ही सर, पढ़ने ही दीजिए। इतनी मेहनत करके इतनी रात में रुका हूँ तो कुछ तो पढ़ाने ही दीजिए। मेरे चक्कर में कई लोग रुके हुए हैं, पढ़ाने ही दीजिए कुछ देर। चार दिन बाद पेपर हो जाएगा ना, फिर उसके बाद कहाँ हम कहाँ आप, मैं इतना क्लास कहाँ दोपहर रात में ले पाऊंगा, रात में कौन सा क्लास लूंगा, आज ही तो ले रहा हूँ, रोज तो नहीं लेता हूँ ना। चलिए इसको देखिए, यहां पर ये ऊपर वाली बात है, कभी भी देखिए दर्पण जो है वो दाहिनी ओर रखा जाता है। The mirror is place at the right side, दर्पण जो है वो दाहिनी ओर रखा जाता है। जब दर्पण दाहिनी ओर रखे हो भैया तो केवल यही आपकी डिजाइन बनती हुई नजर आएगी और कोई डिजाइन नहीं होगी। अगले सवाल की बात करते हैं, ध्यान से देखिएगा। अगले सवाल की बात करते हैं, गौर से देखिए, पूरी तवज्जो के साथ देखिए और बताइए यहां पर क्या हो जाएगा, ध्यान से समझो। यहां पर आगे की बात को ध्यान से देखेंगे और ये हो जाएगा। जब जब भी खोले हो याद रखना यही डिजाइन आपकी हर तरफ बनती हुई नजर आएगी, यही डिजाइन आपकी बनती हुई हर तरफ नजर आएगी। फिर से मैं आपको बता रहा हूं, यही डिजाइन आपकी बनती हुई नजर आएगी, यही डिजाइन आपकी बनती हुई हर तरफ नजर आएगी। चलिए यहां पर हम बात करते हैं अगले सवाल की। देखिएगा, कहता है सरकार ने हाल ही में कई सरकार ने हाल ही में कई रियायतों की घोषणा की है और विदेशी पर्यटक के लिए आकर्षक योजनाएं प्रस्तुत की है। जो विदेशी पर्यटक भारत में आते हैं उनके लिए बहुत सारी आकर्षक योजनाएं प्रस्तुत की हैं। यहां पर निष्कर्ष की बात करते हैं, सरकार विदेशी पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए गंभीर प्रतीत होती है। बिल्कुल भाई, सरकार लग रहा इन सब योजनाओं से क्या लगता है, इन सब बातों से क्या लगता है, सरकार के मन में है, सरकार चाह रही है, लोगों को देना चाह रही है, गंभीर प्रतीत होती है। दूसरा, अत, अब अधिक संख्या में विदेशी पर्यटक देश में आने की संभावना है। सर इसके बारे में अब देखिए, ये अनुमान हो गया, ये पूरा का पूरा क्या हो गई बात, ये हो गई पूरी की पूरी बात क्या हो गई। जब आप विदेशियों के लिए क्या करते हैं, आप छूट देते हैं। यहां पर देखिए आकर्षक योजनाएं देते हैं कि भारत में आइए, दो दिन रहने का पैकेज फ्री है, आप कोई भी मल्ट कोई भी आप वो क्या बोलते हैं फाइव स्टार होटल में आप रुक सकते हैं। इंडिया आइए, विजिट करने आइए, किसी भी फाइव स्टार होटल में आप फ्री रह सकते हैं। सर रहने का खर्च आपने दे दिया, लोग क्या करेंगे, लोग आकर्षित होंगे। लोग क्या करेंगे, आकर्षित होंगे, लोग आएंगे। सरकार अगर योजनाएं दे रही है ना, ऐसी योजनाओं को लोग लागू करने पे लोग आते हैं, लोगों में लालच आती है और लोग इस योजना का फल वो लाभ उठाते हैं। इस बात को याद रखिएगा, लोग ऐसी योजनाओं का बहुत लाभ उठाते हैं। भाई मैंने आपको एक एग्जाम्पल से समझाया कि कैसे लाभ मिलता है। भाई आप भी कहीं जाइए, आपको रहने की व्यवस्था हो जाए, बस उसके बाद क्या है, भाई रह, देखो ये ऐसे बनी है, देखो जब भी कभी ऐसे बनती है, एक्स बनाए हो कभी, एक्स मैन देखे हो, ये एक्स, ये जो एक्स बना है ना, ये एक्चुअल में क्या है जानते हो, दर्पण प्रतिबिंब है। ये जो एक्स है ना, ये दर्पण प्रतिबिंब है, ये वी का दर्पण प्रतिबिंब ही है एक्स। जो ये एक्स होता है ये दर्पण प्रतिबिंब, मतलब ये लाइन इधर जाएगी, ये लाइन इधर जाएगी, ऐसे यहां से यहां, ऐसे देखो यहां से यहां। तो ये जो लाइन गई है, ये जो लाइन गई है गुरुजी, ये जो लाइन गई है ये ऐसे जाएगी, ये जो लाइन गई है गुरुजी ये ऐसे जाएगी। ढूंढिए कहां पर ऐसे गई है, विकल्प ढूंढिए कहां पर ऐसे लाइन गई है, विकल्प ढूंढिए कहां पर ऐसे लाइन गई है। अगर समझदार हो गए तो केवल एक ही विकल्प दिखेगा, इसके सिवा कोई विकल्प दिख ही नहीं सकता है। अब ये भी बात अगर नहीं समझ में आ रही, बुद्धि में आ रही, तब आपको लग रहा है तो बताइए फिर अब हम क्या कर सकते हैं। यहां पर अगला क्वेश्चन आप सभी के सामने ये रहा, ध्यान से देखिए और बताने का प्रयास करिए। यहां पर कहता है घन की चारों अलग अलग स्थितियां दर्शाई गई, निम्नलिखित में से कौन सा रंग फलक के विपरीत पर जिस पर काला रंग लिखे दिखेगा। सवाल को ध्यान से देखिएगा, यहां पर गौर से देखिए, कहता है एक घन के चार अलग अलग स्थितियां दिखाई गई हैं, निम्नलिखित में से कौन सा रंग उस फलक के विपरीत फलक पर होगा जिसका काला है। ब्लैक की बात करते हैं, इसके विपरीत की बात करते हैं। आप जानते हैं यहां पर क्या लिखा है, येलो, और यहां पर देखिए काले की बात करते हैं, यहां पर देखिएगा ब्लू और येलो लिखा है, कहीं ब्लू और येलो लिखा है जी सर। ऑप्शन नंबर एक, वो एक और तीन को देखिए, यहां पर देखिए ब्लू और येलो लिखा है, यहां भी ब्लू और येलो लिखा है, तो ब्लैक का अपोजिट क्या हो जाएगा, ऑरेंज हो जाएगा। ब्लैक का अपोजिट क्या हो जाएगा, ऑरेंज हो जाएगा। ब्लैक का अपोजिट क्या हो जाएगा, ऑरेंज हो जाएगा। ब्लैक का अपोजिट क्या हो जाएगा, ऑरेंज। ऑरेंज का मतलब नारंगी, नारंगी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नारंगी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। नारंगी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। कहता है रोटेशन की अनुमति नहीं है, घुमाने की अनुमति नहीं है, घुमाने की अनुमति नहीं है। बातें मत करिए, बातें करेंगे मैं भाग जाऊंगा, मैं भाग जाऊंगा, याद रखिएगा। बातें अगर कोई बात करता हुआ मुझे दिख गया तो। यहां पर देखिए rotation is not allowed, rotation is not allowed, घुमाने की अनुमति नहीं है, घुमाने की अनुमति नहीं है। अगला सवाल बताइएगा, लिखता है कितनी कार त्रिभुज नहीं है, how many cars are not triangle. बताइए, मत बातें करिए यार। How many cars are not triangle, आप गौर से देखिए, कहता how many cars are not triangle, कितने त्रिभुज क्या नहीं है, कार नहीं है। How many cars are not triangles, देखो कितनी कार जो है वो त्रिभुज नहीं है, कितनी कार त्रिभुज नहीं है सर। देखिए दो और यहां पर देखिए आठ और दो दस, सिर्फ ये दस, दस के बाद कितना हो गया, दस नौ कितना हो जाएगा, उन्नीस। उन्नीस कार जो है वो ट्रायंगल नहीं है, उन्नीस कार जो है वो त्रिभुज नहीं है। मजा तब आता ना जब यहां पर दस ऑप्शन लिख देता, तो यकीन मानिए मजा तब आता ना जब यहां पर दस ऑप्शन लिख देता। अब बताइए यहां पर मजा तभी आता जब उसमें दस लिख देता विकल्प, दस लिखा नहीं था। व्यवहारिक ज्ञान क्या कहता है, आप इसे भी ट्रायंगल कह रहे हैं, इसे भी ट्रायंगल, जबकि नाम लिखा हुआ है बोट, यहां पर ट्रायंगल लिखा हुआ है, नाम लिखा हुआ है ट्रायंगल, ना कि डिजाइन से पता करना है, ना कि डिजाइन से पता करना है। चलिए आंसर बताने का प्रयास करिए, क्या हो जाएगा आंसर बताइए, बताइए क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिए और बताने का प्रयास करिएगा। उत्तर बताइए, यहां पर आंसर बताने का प्रयास करिए। छह दूनी बारह, बारह तीन पंद्रह, यहां पर देखिए छह दूनी बारह और बारह प्लस तीन बराबर पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, तीस तीन तैंतीस, छह दूनी बारह तीन पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस तीन तैंतीस, तैंतीस दूनी छाछठ और छाछठ प्लस तीन बराबर कितना हो जाएगा, सिक्सटी नाइन हो जाएगा। सिक्सटी नाइन आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, सिक्सटी नाइन आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा, सिक्सटी नाइन मेरे दोस्त आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले सवाल की बात करते हैं, ध्यान से देखिएगा, अगले सवाल की बात करते हैं, ध्यान से देखिएगा। बहुत सारे क्वेश्चन हैं, बहुत सारी चीजें हैं, आप उनको समझिए, समझने का प्रयास करिए तब आप समझ जाएंगे। समझने का प्रयास करेंगे तो चीजें आपको समझ में आ जाएंगी, ठीक है ना। चलिए हम अगले सवाल की बात करेंगे। अरे बाप रे बाप, पढ़िए बाबू, पढ़ लीजिए। अगला सवाल बताइए क्या हो जाएगा। अरे ध्यान से देखिए और बताने का प्रयास करिएगा। बताइए, बताइए, इसका उत्तर बताने का प्रयास करिए आप सभी लोग, क्या हो जाएगा यार मेरा क्वेश्चन। चलिए उत्तर बताइए यार। मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन कुछ रखा था, वही मैं देख रहा था कहाँ गया, उसी को मैं देख रहा हूँ। कुछ आप लोगों के लिए क्वेश्चन था, कुछ आप लोगों के लिए क्वेश्चन थे, उन्हीं को मैं देख रहा हूँ।
चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। और भी बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, बहुत अलग अलग तरीके के क्वेश्चन हैं, ध्यान रखिएगा, मतलब ये परेशान मत होइए, पढ़ते रहिए। बताइए हम आगे की बात करते हैं। देखिए एन का मतलब कितना हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा, एन का मतलब कितना हो जाएगा चौदह, यहां पर एम का मतलब तेरह, ओ का मतलब पंद्रह, एल का मतलब बारह। बताइए क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिए, यहां पर कितना हो जाएगा, गौर से देखिएगा, यहां पर देखिए क्या हो जाएगा पंद्रह, यहां पर देखिए बारह, यहां पर गौर से देखेंगे कितना हो जाएगा प्लस वन प्लस वन, आगे प्लस वन हो जाएगा सोलह, यहां पर कितना हो जाएगा, यहां पर सत्रह, सत्रह का मतलब कितना हो जाएगा क्यू, सत्रह का मतलब कितना हो जाएगा क्यू। आगे देखिएगा तेरह से minus one minus one minus one, यहां पर कितना हो जाएगा सत्रह, जे मतलब दस। ये आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, पहला आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए और बताने की कोशिश करिए क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न देखिए और बताने की कोशिश करिए क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। चलिए आपके मन में बहुत सारे वो चीजें आ रही होंगी, मैं आपकी थोड़ी सी समस्या को दूर कर देता हूं, कुछ ऐसे सवाल करा देता हूं आपको जो एकदम अलग होंगे। जैसे यहां पर देखिए कुछ ताले क्या हैं, चाबियां हैं, बनाइए, बनाने का प्रयास करिए क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। देखो यहां पर देखो क्या लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, कुछ ताले, गौर से देखो, कुछ ताले क्या हैं आपकी चाबी है, कुछ ताले क्या हैं आपकी चाबियां हैं। और कहता है कोई चाबी जंजीर नहीं है, कोई चाबी क्या नहीं है, जंजीर नहीं है। और कहता है सभी स्प्रिंग जंजीर हैं, सभी स्प्रिंग क्या है आपकी जंजीर है, जितनी स्प्रिंग है सभी के सभी क्या है आपकी जंजीर है। यहां पर ये देखो ये जंजीर हो गया ना, जितनी भी स्प्रिंग है, जितनी स्प्रिंग्स हैं सभी के सभी क्या है जंजीर है। निष्कर्ष की बात करते हैं, कहते हैं कुछ चाबियां स्प्रिंग्स हैं, कुछ चाबियां स्प्रिंग्स हैं। क्या चाबी और स्प्रिंग का संबंध नहीं? कोई चाबी स्प्रिंग नहीं है, कोई चाबी स्प्रिंग नहीं है, सही। कोई ताला स्प्रिंग नहीं है, कोई ताला स्प्रिंग नहीं, ताले और स्प्रिंग का कोई संबंध नहीं, ताले और स्प्रिंग का कोई संबंध नहीं। दूसरा आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा, दूसरा आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए हम अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, गौर से देखिए, बताने का प्रयास करिएगा, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, यहां पर देखिएगा मुकेश जायसवाल, इंसान हो कि जानवर हो, भगवान ने भेजा इस धरती पे, किस लिए भेजा था तुम्हें? भगवान ने तुमको भेजा, इंसान हो कि जानवर वानवर हो यार, हैं? इंसान ही हो, अन्न खाते हो कि कुछ और खाते हो? हो जानवर वानवर हो क्या? अब अच्छा बताओ, जानवर तो नहीं हो ना बेटा, इंसान ही ना हो, इंसान ही ना हो, ठीक है ना। इंसान हो कि जानवर हो बता दो हमको, तो थोड़ा तुम्हारा इलाज करें। जानवर हो तो भाई किसी को बुलाएं, अब किस टाइप के जानवर हो, किस टाइप के जानवर हो वो भी बताओ, तो फिर इलाज कराया जाए तुम्हारा कहीं ना कहीं से। निर्लज्ज कहीं के, पापी बेशरम, पढ़ना लिखना नहीं है, एग्जाम है इन लोगों को, इसका इसका एग्जाम एग्जाम नहीं होगा, ये वो होगा, भीड़ का हिस्सा होगा, पढ़ना नहीं है इसको। पढ़िए, यहां पर दूसरा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो रहा है, दूसरा आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन सा आंसर हो जाएगा बच्चे? दूसरा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, दूसरा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले सवाल की बात करते हैं, गौर से देखिएगा, बताने की कोशिश करिएगा। चलिए दूसरे क्वेश्चन की हम बात करते हैं, ध्यान से देखिएगा, बहुत सारे क्वेश्चन हैं, बिल्कुल परेशान मत होइए, बहुत सारे क्वेश्चन हैं। देखिए अलग अलग तरीके के सवाल हैं, अलग अलग तरीके के क्वेश्चन हैं। जैसे यहां पर देखिएगा, इसको देखिएगा, यहां पर कहता है भोजन, गाजर, भोजन, सिंगार और पटल। यहां पर आपके सामने वेन डायग्राम बना करके दे दिया गया है, आपके सामने वेन डायग्राम पढ़ लीजिए, ठीक है ना, पढ़ लीजिए प्लीज, हमारी तारीफ मत करिए प्लीज, आप पढ़ लीजिए, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, आप पढ़ लीजिए, ज्यादा अच्छा है ये। यहां पर इसकी बात करते हैं, देखिए फर्नीचर, देखिए जो फर्नी मेज हो गया, यहां पर देखिएगा जो आपका चेयर हो गई और ये टेबल हो गई, ये किसके अंतर्गत आ जाएगी? ये फर्नीचर के अंतर्गत आ जाएगी। टेबल और चेयर किसके अंतर्गत आ जाएगी? टेबल और चेयर किसके अंतर्गत आ जाएगी? फर्नीचर के अंतर्गत आ जाएगी। किसके अंतर्गत आ जाएगी भैया? फर्नीचर के अंतर्गत आ जाएगी। छिपकली क्या करती है? रेंगने का काम करती है। तो सेब भी क्या करता है? सांप क्या करता है? छिपकली अगर रेंगने का काम करती है तो सांप क्या करता है? सांप क्या करता है भैया? सांप हम लोगों ने बचपन से सुना था सांप रेंगता है, लेकिन सांप क्या करता है? सांप क्या करता है? सांप भी रेंगता है, चिंता मत लीजिए, दोनों रेंगने का काम करते हैं, ठीक है ना, दोनों के दोनों रेंगने का काम करते हैं। अगला प्रश्न बताइए क्या हो जाएगा, बताइए, उत्तर बताने का प्रयास करिए। जय सिंह नाम है इनका, इनका नाम मां बाप ने क्या रखा था भैया? जय सिंह रखा था, मेरा बेटा बड़ा हो जाएगा, मां बाप का नाम रोशन करेगा। लेकिन क्या बताएं, ये लड़का, ये ये लड़का क्या निकला, ये क्या निकला लड़का? माँ बाप, घर परिवार, सबको जीवन कैसे कैसे इंसान ये कैसे जियोगे यार। अभी नई उम्र हो, अभी बहुत छोटे हो बेटा, जिंदगी जब जीने का तरीका सीखोगे ना, पैर के नीचे से वो खिसक जाएगी, जमीन खिसक जाएगी। एक चीज जानते हो ना, कर्मा में विश्वास रखते हो ना, कुछ काम करने जिंदगी में जब जाओगे ना, जब आपको अपनी जिंदगी का पुरानी चीजों को याद करोगे ना, बैठ के रोओगे, कहीं ऐसी जगह बैठ करके रोओगे ना, कोई सहारा भी देने वाला नहीं रहेगा।
मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं, इस बात को मेरी रिकॉर्ड करके नोट कर लो, तुम्हारा कर्मा तुम्हारे साथ लौटेगा। तुम यहां पर चार सौ पांच सौ लोगों को डिस्टर्ब कर रहे हो, इंक्लूडिंग मी। याद रखो ये चीजें लौट के आती हैं, पूरी जिंदगी मतलब ये चीज दिमाग में चलेगी कि यार मैंने ये क्या किया था। हमें डिस्टर्ब क्यों करोगे, मुझे क्या डिस्टर्ब करके तुमको क्या मिलेगा, हमारा क्या है। पापी कहीं के, पढ़ना लिखना नहीं है, पता नहीं क्या नशा करके चले आते हैं बच्चे। आदमी पढ़ा रहा है, ये भी नहीं कि हम कोई बात कर रहे हैं किसी से, कोई पर्सनल वो कर रहे हैं, कुछ राजनीतिक बात कर रहे हैं, भाई तुम्हें उससे भी बात से दिक्कत है, राजनीति से तुम्हारी पार्टी का विरोध कर रहे हैं तो तुमको खराब लग रहे है। भाई मैं तो अपना काम कर रहा हूं ना, मैं तो पढ़ा रहा हूं ना यार, उसमें भी आकर के बदतमीजी कर रहे हो। मैं भाई कोई मैं वो मजाक कर रहा हूं यहाँ पे खड़ा होकर के, कोई हास हास्य प्रोग्राम चला रहा हूं, तब आप कह दीजिए कि नहीं सर आबिद सर मजा ले रहे हैं, मजा हो रहा है। सही है यार, पढ़ा रहा हूं यार, तुम्हारे लिए खड़ा हूं, तुम्हारे लिए वो कर रहा हूं। जो पढ़ना चाह रहे हो उनको पढ़ने दो ना यार, तुम्हें नहीं पढ़ना है मत पढ़ो, किसी और चैनल पे जा करके वो करो, किसी और कॉमेडी शो पे करो जा करके, यहाँ पर तो पढ़ने दो यार। क्यों किसी का किसी से गालियां सुन रहे हो, क्यों किसी का सराप अपने सर पे लेकर के टहल रहे हो, बड़े हो जाओ। स्टोव, फ्रिज, और मैं गूंगा बहरा नहीं हूं, मैं बार बार बता रहा हूं, मैं गूंगा बहरा नहीं हूं, मैं मैं बुराई के खिलाफ बोलता हूं, मैं डांटता हूं, मेरी आदत है, मैं हमेशा से ये काम करता हूं। यहां पर देखिएगा स्टोव, फ्रिज, बर्फ का टुकड़ा, देखिए बर्फ का टुकड़ा, स्टोव, स्टोव क्या हो जाएगा आपका, अलग हो जाएगा। देखिए स्टोव क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा, और बर्फ का टुकड़ा कहां पर मिलेगा, फ्रिज में मिलेगा। बर्फ का टुकड़ा कहां पर मिलेगा, फ्रिज में जुड़ेगा। यहां पर कहता है यदि आप एक कंप्यूटर इंजीनियर हैं तो हमें आप आप हमें अपने एक वरिष्ठ सलाहकार के रूप में चाहते हैं। यदि आप एक कंप्यूटर इंजीनियर हैं तो हम अपने हम आपको अपने वरिष्ठ सलाहकार के रूप में चाहते हैं। कंपनी एक्स वाई जेड की एक विज्ञापन है, मतलब कंपनी एक्स वाई जेड द्वारा विज्ञापन द्वारा इंजीनियर को बेहतर प्रदर्शन करने की उम्मीद की जा रही है। नहीं, आपके पास जॉब है। यहां पर कंपनी एक्स वाई जेड को एक वरिष्ठ सलाहकार की जरूरत है, बिल्कुल सही बात है। उसके बाद किसकी जरूरत है, उसको एक सलाहकार की जरूरत है। यहां पर यहां पर आपने अच्छे मैं एक सवाल को गलत बता वो गलत ये करके चला गया। सुनिए, निम्नलिखित में से उचित क्रम व्यवस्था में से कौन सा वस्तु बीच में आएगी, कौन सी वस्तु बीच में आएगी। आप देखिए सबसे पहले क्या करते हो आप, यहां पर सवाल आता है उपभोग। उपभोग जो होता है वो अंतिम होता है, जो उपभोग अंतिम होता है। यहां पर देखिए, यहां पर कहता है बेचना, बेचने के बाद उसका उपभोग किया जाता है। यहां पर देखिएगा, यहां पर सिंचाई, बीज बोना, सबसे पहले आप क्या काम करते हो, बीज बोने का काम करते हो, फिर सिंचाई करते हो, फिर क्या करते हो, फसल काटने का काम करते हो, फिर फसल काटने का काम करते हो, फिर उसको बेचते हो, फिर उसका उपभोग होता है। सही तो था बाबू, सही तो था, एकदम सही था, एकदम सही था ये।
एकदम क्लियर था, ठीक है ना। चलिए हम अगले सवाल की बात करते हैं। अगला सवाल मैं आपको दिखाता हूं बच्चों। देखिए चलिए कुछ थोड़ा सा अलग टाइप के सवाल कर लेते हैं, थोड़ा सा कुछ हल्के सवाल हैं उनको देख लेते हैं, थोड़ा सा कुछ हल्के सवाल हैं उनको भी देख लेते हैं। आइए दो मिनट लगेगा, कुछ हल्के सवाल हैं उनको भी देख लेते हैं, थोड़ा सा कुछ हल्के सवाल हैं उनको देख लेते हैं। हल्के मतलब हल्के हैं, मतलब हल्के मतलब जो एनालॉजी क्लासिफिकेशन, इनसे सबसे कभी कभी ऐसे कुछ सवाल बनते हैं ना जो लैंग्वेज और इस पे बेस्ड होते हैं, इनको भी आइए थोड़ा सा देख लेते हैं, थोड़ा इनको देख लेते हैं। आइए ये हमारा वो है, इसको देख लेते हैं। थोड़ा सा हल्के क्वेश्चन है, थोड़ा सा आराम से देखिएगा, तेजी के साथ उत्तर करने का प्रयास करिएगा तो आंसर आ जाएंगे। तेजी के साथ उत्तर करने का प्रयास करेंगे तो सही उत्तर मिल जाएगा, जल्दी से उत्तर करने का प्रयास करेंगे तो सही सही आंसर मिल जाएगा। चलिए जल्दी जल्दी बताइए, तेजी के साथ फटाफट रैपिड फायर राउंड चलेगा, यहां पर रैपिड फायर राउंड चलेगा, ठीक है ना। चलिए यहां पर रैपिड फायर राउंड चलेगा। यहां पर कहता है क्रोध, भय, झगड़ा, हर्ष। यहां पर क्या हो जाएगा? क्रोध, भय, झगड़ा, हर्ष। बताइए क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर? आंसर बताइएगा क्या हो जाएगा? क्रोध, भय, झगड़ा, हर्ष। हर्ष का मतलब खुशी हो गया, जॉय हो गया, ये अलग हो जाएगा। अगले की बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी आकृति विषम है? बताइए निम्नलिखित में से कौन सी आकृति विषम है? फटाफट देखिए और बताने की कोशिश करिए, तेजी के साथ बताइए, समय अब नहीं मिलेगा। देखो यहां त्रिभुज के बीच में गोला था, यहां पर त्रिभुज के बीच में गोला था, यहां पर वर्ग के बीच में गोला था, तो ये आपका अलग हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिएगा, छोड़िए इसको, यहां पर इसकी बात करते हैं। देखिए यहां पर ये क्वेश्चन क्या है, ध्यान से सुनिएगा, इनके बीच के गैप को देखना है। यहां पर गैप को देखिए, ध्यान से देखिए, गैप आपको दिखेगा, दिखाई दे रहा होगा क्वेश्चन ना, आराम से दिख रहा है ना क्वेश्चन, देखने में तो कोई दिक्कत नहीं है ना, क्वेश्चन देखने में तो कोई दिक्कत नहीं है। देखो ये दोनों वैल्यू किसमें है, माइनस में है, ये दोनों वैल्यू किसमें है, माइनस में, ये दोनों वैल्यू किसमें है, माइनस में, ये दोनों वैल्यू किसमें है, माइनस में है। जब माइनस में है तो क्या करोगे इसको, ये दोनों वैल्यू किसमें है, माइनस में है, तो आप देखिए सिंपल सा क्या करोगे, दस दशमलव आठ, दस दशमलव आठ में से कितना, आठ दशमलव नौ माइनस कर दोगे, अट्ठारह में से नौ गया नौ, यहां पर कितना हो जाएगा एक दशमलव नौ, यहां पर प्लस एक दशमलव नौ हो रहा है, यहां भी प्लस एक दशमलव नौ हो रहा है, आगे भी प्लस एक दशमलव नौ होगा। तो देखिए सात में से आप जब एक दशमलव नौ आप जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए यहां पर दशमलव जाएगा, देखिए दशमलव पीछे ले जाएंगे कितना हो जाएगा एक, ओ दस हो जाएगा, दस में से नौ गया कितना हो जाएगा एक, और इसके बाद देखिए यहां पर छह, छह में से एक गया पांच, माइनस पांच दशमलव एक हो जाएगा, माइनस पांच दशमलव एक आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल सुनिए, सात से कितना हो रहा है, पचास हो रहा है, सात से कितना हो रहा है, पचास हो रहा है। देखिए सात का स्क्वायर कितना होता है उनचास, उनचास प्लस एक बराबर बच्चे कितना हो जाएगा पचास। उसी तरीके से दस का स्क्वायर कितना हो जाता है hundred, hundred plus one is equal to one zero one, ठीक है ना। चलिए अगले सवाल की बात करते हैं, गौर से देखिए और उत्तर बताइए, यहां पर देखिए, यहां पर कहता है एस आई के एल को कितना लिखा जा रहा है, एस आई के एल को कितना लिखा जा रहा है, एस को उन्नीस, आई को नौ, एल को मतलब बारह और के का मतलब ग्यारह। थोड़ा और तेजी से स्पीड बढ़ाइए। यहां पर देखिए सी का मतलब कितना हो जाएगा तीन, ओ का मतलब पंद्रह, टी का मतलब बीस, टी का मतलब बीस, ओ का मतलब पंद्रह, एन का मतलब चौदह। ये आपका बनके तैयार हो जाएगा। आगे देखिए, इसको बताइए तेजी के साथ बताइए बच्चों क्या हो जाएगा इसका आंसर। यहां पर देखिए बीस दो बाईस, बाईस दो चौबीस, बीस दो बाईस, बाईस दो चौबीस, चौबीस दो छब्बीस, छब्बीस दो अट्ठाईस। अब सवाल ये आता है आप यहां पर अट्ठाईस नहीं लिख सकते हो, यहां पर किसी भी हाल में आप अट्ठाईस नहीं लिख सकते हो, इस बात को याद रखिएगा। यहां पर आप अट्ठाईस नहीं लिख सकते हो क्योंकि अट्ठाईस दो बत्तीस करोगे, बत्तीस यहां पर देखो कितना जुड़ रहा है, प्लस चार जुड़ रहा है। यहां पर कितना जुड़ रहा है बाबू, प्लस चार जुड़ रहा है। तब क्या करेंगे? अच्छा थोड़ा दिख नहीं रहा है, अच्छा ठीक है। यहां पर देखिए, यहां पर कितने का अंतर है, दो का है, मैं कर रहा हूं दो का है, दो का है। अब आगे किसका अंतर हो जाएगा, देखो यहां पर चार का अंतर, चार का अंतर करोगे नहीं करोगे, चार का अंतर बिल्कुल नहीं करोगे। अट्ठाईस में दो जोड़ दोगे, अट्ठाईस कर देते हैं इसको, देखो अट्ठाईस में दो कर देते हैं, छब्बीस दो अट्ठाईस। देखो अट्ठाईस में कितना जुड़ा है चार, अट्ठाईस चार बत्तीस, और बत्तीस में यहां पर भी कितना जुड़ जाएगा, चालीस हो जाएगा। सवाल ये आता है, ये चालीस हो जाएगा, ठीक है ना। सवाल ये आता है y minus x, तो चालीस में से है y plus x, चालीस प्लस अट्ठाईस बराबर कितना हो जाएगा, अड़सठ हो जाएगा। चालीस प्लस अट्ठाईस बराबर कितना हो जाएगा, अड़सठ। दिखाई नहीं दे रहा है क्या? अच्छा दिखाई नहीं दे रहा है क्या? दिखाई नहीं दे रहा है क्या? नहीं दिख रहा है क्या? ये दिख रहा है ना यहां पर, ये तो दिख ही रहा है ना, ये साफ दिख रहा है ना। चलिए अच्छा वो दिख नहीं रहा था, चलिए इसको बताइए क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा। यहां पर देखिए P का मतलब सोलह है, S का मतलब उन्नीस है, सोलह तीन उन्नीस, उन्नीस चार कितना हो जाएगा, देखिए उन्नीस में चार जोड़ दोगे तेईस, और तेईस में यहां पर देखिए दो हो गया। यहां पर आप बात को समझिएगा, तेईस में कितना जोड़ा है, देखिए यहां पर तीन जोड़ा गया, यहां पर चार और यहां पर पांच, तेईस पांच कितना हो जाता है अट्ठाईस, अट्ठाईस का मतलब छब्बीस प्लस दो, यहां पर छह हो जाएगा, और छह का मतलब कितना हो जाएगा, एच हो जाएगा। छह का मतलब कितना हो जाएगा, एच हो जाएगा। आठ तीन ग्यारह, ग्यारह तीन ग्यारह, आठ तीन ग्यारह, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, और पंद्रह पांच बीस, और बीस पांच कितना हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस का मतलब वाई हो जाएगा, ये हो जाएगा। एच वाई एन आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा, एच वाई एन आपका बिल्कुल परफेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न बताइए, चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, बताने की कोशिश करिए, बताइए जल्दी से, जल्दी से बताइए।
आंसर बताइए क्या हो जाएगा। ध्यान से देखिए और बताने की कोशिश करिए। क्या लिखता है? लिखता है सत्ताईस मई दो हज़ार सात को रविवार था। इसकी बात करते हैं, ध्यान से देखिएगा। सत्ताईस मई दो हज़ार सात को कौन सा दिन था? रविवार था, संडे था। आपसे कहता है बताइए पच्चीस मई दो हज़ार अठारह को कौन सा दिन होगा? बताइए ना, ये क्या हो जाएगा। दो दिन साल में पीछे हो रहे हैं, वर्ष में एक साल आगे हो रहे हैं, साल में दो दिन पीछे हो, महीने में दो दिन पीछे हो रहे हैं, वर्ष में एक दिन आगे हो रहे हैं। ओ एक दिन नहीं, सात से अट्ठारह है, अरे बप्पा रे, सात से कितना हो रहा है अट्ठारह, यहां पर कितना हो जाएगा ग्यारह। कौन सा लीप वर्ष मिलेगा? आठ, बारह और सोलह, तीन लीप वर्ष मिलेंगे। सोलह तीन चौदह, चौदह का मतलब जीरो विषम दिन, इधर जीरो विषम दिन हो गया। वर्ष में विषम दिनों की संख्या जीरो, और इधर कितनी आ गई आपकी दो, इधर कितनी आ गई दो। तो रविवार माइनस दो कर देंगे तो कितना हो जाएगा? शनिवार, ओ, शन, ओ रविवार में से माइनस कर देंगे तो कितना हो जाएगा? शनिवार माइनस एक शुक्रवार। यहां पर कितना हो जाएगा? फ्राइडे। जितने लोगों ने गुरुवार संडे बताया है, अब उनको मैं क्या करूं, उनको मैं क्या बताऊं, कैसे बताऊं? मेरे भाई, मेरे दोस्त, मेरे भाई सुनो, यहां पर लिखा है सत्ताईस मई दो हज़ार सात, सत्ताईस मई दो हज़ार सात को क्या था आपका? रविवार था, कहिए हाँ। फिर उसके बाद क्या कहता है, पच्चीस मई दो हज़ार अठारह को कौन सा दिन हो जाएगा? इस बात को समझिए और बताने का प्रयास करिएगा। यहां पर जब आप देखते हो तो कितने का फर्क आता है, देखो यहां पर कितने का फर्क आता है, देखो यहां पर आपका ग्यारह वर्ष का अंतर आता है। कौन कौन से लीप वर्ष होंगे? देखिए पहला लीप वर्ष आपका आठ, बारह और सोलह, तीन लीप वर्ष मिलेंगे। ये तीन लीप वर्ष जोड़ दीजिए, ग्यारह तीन कितना हो जाएगा? चौदह हो जाएगा। और चौदह में सात से भाग देंगे, सात दूनी कितना हो जाएगा? चौदह का मतलब कितना हो जाएगा? जीरो। और देखिए यहां पर कितना हो गया? प्लस जीरो। और महीने में कितना दिन हो रहा है? पीछे दो जा रहे हैं, प्लस दो दिन, माइनस पीछे जा रहे हैं ना, यहां पर यहां पर पीछे जा रहे हैं, माइनस दो। रविवार माइनस दो कर देंगे तो कितना आ जाएगा? शुक्रवार। आप समझ गए बात को, ठीक है ना, ठीक है ना। इसके पहले वाला कौन सा गलत कर दिए, कौन सा गलत कर दिए, मतलब कौन सा क्वेश्चन की बात कर रहे हैं? क्वेश्चन नंबर मेंशन करिएगा ना Rahul ji, Rahul question number mention करो बेटा। बंदूक किसके काम में आती है? मारना के काम में आती है, मारने। कलम लिखने के काम में आती है। यहां पर रबड़ मिटाने के काम में आता है। मेज फर्नीचर के काम में नहीं आता है, मेज बैठने या रखने के काम में आता है, मेज रखने या फर्नीचर के काम में आता है, ठीक है ना। इसको हटाएंगे। यहां पर देखिए आपके सामने क्वेश्चन नंबर संतावन क्या लिखता है, इसको समझिए क्या लिखता है। यहां पर देखिएगा क्या हो रहा है, इसको देखिए और बताने का प्रयास करिए और बताइए क्या हो जाएगा। तेजी के साथ बताइए, ध्यान से देखिए, आप समझिए। यहां पर कहता है किशोर, शिशु, नवजात, वयस्क और बच्चा। किशोर, शिशु, नवजात, वयस्क और बच्चा। किशोर, शिशु, नवजात, वयस्क और बच्चा। चलिए यहां पर किशोर, शिशु, नवजात, वयस्क और बच्चा की बात करते हैं। देखो किशोर, शिशु, नवजात, वयस्क और बच्चे की बात करते हैं। बताइए यहां पर सबसे पहला क्या आ जाएगा? देखिए जो नवजात बच्चा पैदा हुआ है, जो नवजात बच्चा पैदा हुआ है, नवजात बच्चा जो पैदा हुआ है, कौन सा नवजात? नवजात, नवजात क्या हो जाएगा? बच्चा, बच्चा हो जाएगा। फिर उसके बाद बच्चे से शिशु बनेगा, शिशु से वयस्क, ओ किशोर हो जाएगा, किशोर से वयस्क हो जाएगा। यहां पर ओ नवजात, यहां पर देखिए पैंतीस दो सौ चौदह टाइप में कुछ दिख रहा है, पैंतीस दो सौ इकतालीस, वयस्क और किशोर, वयस्क और किशोर, किशोर और वयस्क, वयस्क और किशोर। तीन सौ बावन कहीं दिख रहा है, यहां पर दिख रहा है, लेकिन ये गलत है। नवजात, नवजात शिशु होगा, फिर बच्चा होगा। देखिए नवजात हो गया, फिर उसके बाद वो शिशु होता है, फिर बच्चा होता है। देखिए पहले नवजात होता है, फिर शिशु होता है, फिर बच्चा होता है, फिर किशोर होता है, फिर वयस्क होता है। यहां पर ये आपका सही हो जाएगा। दोनों में ये वाली लाइन गलत हो रही थी, उधर इकतालीस लिख रहे थे, वो गलत हो रहा था। समझ गए बात को? याद रखिएगा सबसे पहले क्या हो जाता है, नवजात होता है। नवजात के बाद के बच्चे को शिशु कहते हैं, उसके बाद उसको क्या कहते हैं, बच्चा कहते हैं। फिर उसके बाद वो क्या हो जाता है, किशोर हो जाता है, किशोर से वयस्कता अवस्था की पहुंच जाता है। अभी आप किस अवस्था में हो? अभी आप किशोर अवस्था में हो। अभी आप क्या हो? किशोर अवस्था में हो। हम्म अभी क्या हो आप? किशोर हो। यहां पर कहता है हवाई जहाज, यात्री, हेलीकॉप्टर। हवाई जहाज, यात्री और हेलीकॉप्टर। देखिए हवाई जहाज, यात्री और हेलीकॉप्टर। चलिए हवाई जहाज, यात्री और हेलीकॉप्टर की बात करते हैं। Aeroplane, passenger and helicopter. देखिए कुछ हवाई जहाज यात्री यात्री कुछ हवाई जहाज से यात्रा करते हैं, और यहाँ पर देखिए कुछ हेलीकॉप्टर से यात्रा करते हैं, और कुछ ट्रेन से भी यात्रा करते हैं, कुछ बस से भी यात्रा करते हैं, कुछ ट्रेन से भी यात्रा करते हैं और कुछ बस से भी यात्रा करते हैं। ठीक है ना, कुछ ट्रेन से भी यात्रा करते हैं, कुछ बस से भी यात्रा करते हैं। क्लियर है? चलिए ऐसा करते हैं दोस्त, कल सुबह क्लास करेंगे, मुझसे खड़ा नहीं हुआ जा रहा है। मैं लगा तो लिया था क्लास बहुत लंबे के लिए, लेकिन सच में मुझसे खड़ा ही नहीं हुआ जा रहा है। <clears throat> सुबह से सारी क्लासेस लिया हूँ, मैं सोचा था बहुत लंबा खींचूंगा, लेकिन हमें लग रहा है ना कि मैं ज़्यादा देर से खड़ा हो गया हूँ, मेरे पैर में आ गई है सोलिंग, मेरे पैर में आ गई है सोलिंग। कल सुबह करते हैं ना, कल सुबह करते हैं।
कल सुबह में कर लेंगे, ठीक है ना। मेरे पैर में आ गई है सोलिंग, मैं खड़ा ही नहीं हो पा रहा हूँ, ठीक है ना। कल सुबह में कर लेते हैं, कल सुबह में क्वेश्चन कर लेंगे, ये नहीं करेंगे, नए क्वेश्चन उसके लेकर के आएंगे। सुनिए, जो हमारा ये टेलीग्राम है ना, इस टेलीग्राम पर मैं पीडीएफ भेज दूंगा। सुनिए, आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, मैं टेलीग्राम पर भेज दूंगा। सच में लिटरली ईमानदारी से बता रहा हूँ, मुझसे खड़ा नहीं हुआ जा रहा, नहीं तो मैं कसम से, मैं खुद ही लगाया था क्लास, मैंने खुद ही बताया। आप सभी लोग ये जो डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम दिख रहा है, ये जो डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम दिख रहा है, आप इस टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है ना। इस टेलीग्राम को आप ज्वाइन कर लीजिएगा, आप सभी साथी इस टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। और इस एक बार आप सेशन को लाइक ज़रूर कर देंगे मेरे सभी साथी। देखिए, इस टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है ना। यहाँ पर देखिए आबिद सर testbook के नाम से मेरा टेलीग्राम है, यहीं पर हम आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है ना। यहीं पर हम आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर देंगे, आप सभी साथी इसको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है ना। बाकी जो भी कुछ है क्लासेस तो हम आपको लेकर के आ ही रहे हैं, सुबह में बाकी क्लासेस लेकर के आएंगे, ठीक है ना। कोशिश करते हैं, मिलते हैं सुबह में, ठीक है ना, सुबह में मिलते हैं, ठीक है ना। चलिए सुबह में मिलते हैं, अभी के लिए रेस्ट कर, वो करते हैं, अभी के लिए क्लास को बंद करेंगे, ठीक है ना। कल मिलते हैं सुबह में, अभी इजाज़त दीजिए, आप सभी सेशन को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा तहे दिल से आप सभी का, ठीक है ना। बाकी मिलते हैं कल आपसे, शुक्रिया, thank you, धन्यवाद। मिलते हैं, गुड नाइट। आप सभी लोग मेहनत से पढ़ते रहिए, कल सुबह में क्लास लाऊंगा, ठीक है ना, परेशान मत होइएगा। सुबह मिलते हैं, सुबह दस बजे, बाय।